Hello everyone, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition hub में सबका स्वागत करता हूं। एंड गाइस, जो हमने कॉस्मोस पब्लिकेशन की ये सीरीज स्टार्ट की थी ncert की जिस्ट, ncert की जिस्ट में हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर रखी हैं। वॉल्यूम 1 जो है इसका ऑलरेडी मैंने कवर कर रखा है, प्लेलिस्ट पे जाके आप देख सकते हैं। ncert summary in english एक प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पे, उसको ज़रूर देखिए। सारी, अ, जो जिस्ट है 6 से लेकर 12 तक की, अ, क्लास की ncert की जिस्ट जो है वो मैंने करा रखा है यहाँ पे। वॉल्यूम 2 पे ऑलरेडी मैंने, अ, स्टार्ट कर दिया काम करना, और इसका जो है science portion already has been covered. And now economy की डिमांड थी तो फर्स्ट उसका पार्ट तो मैंने ऑलरेडी, अ, अपलोड कर दिया था। This is second part where in, in one video हम लोग क्या करेंगे, इसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बजट एंड फिस्कल पॉलिसी जो है वो हमारा स्टार्टिंग का जो है पहला टॉपिक होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बजट होता क्या है? So budget is the most important financial document. Actually देखिए, uh, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ना, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी बजट टर्म का यूज नहीं किया गया है, कहीं भी बजट टर्म का यूज नहीं किया गया है। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं। बजट तो कहीं यूज ही नहीं हुआ, बट एनीवे फेमस वर्ड है, बजट से ही सब इसको बोलते हैं। तो so budget is most important financial document of the government which presents the income and expenditure outlook of the government. मतलब क्या सरकार की आय हुई और क्या सरकार का खर्च हुआ, इनकम क्या हुआ और एक्सपेंडिचर क्या हुआ, उसका आउटलुक बताता है for the coming financial year. ठीक है, जो भी फाइनेंशियल ईयर आता है, जैसे कि मान लीजिए कि अभी का फाइनेंशियल ईयर जो आएगा ये आएगा 2023 से 24 वाला, 23 से 24 वाला, ठीक है, मतलब मार्च एक अप्रैल से, सॉरी, एक अप्रैल से लेकर, एक अप्रैल से लेकर अगली 31 मार्च 2024 तक का जो फाइनेंशियल ईयर होगा उसका एक बजट पेश हो चुका है, होएगा अभी, ठीक है। तो इसे हम फाइनेंशियल ईयर कहते हैं। So the union cabinet in 2016 had decided to merge the railway budget. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि किस साल में ये मर्ज हो गया था। तो 17वीं जो बजट आई थी ना से 2017 वाली, उससे तो मर्ज हो गया था, बट यूनियन कैबिनेट ने 2016 में डिसाइड कर लिया था और 2017 का जो बजट था उसमें मर्ज होके बजट आया था। So it decided to merge railway budget with the general budget, thus ending the 92 years old tradition of having a separate railway budget. ठीक है, इसको ख़त्म कर दिया गया।
What type of document is is the budget? तो बजट जो है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जैसा कि मैंने बताया था अंडर आर्टिकल 112। बजट जो है, बजट का जो आर्टिकल है, जो प्रावधान है, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 112 में है। That is said to be annual financial statement of the government. Who is considered the pioneer of Indian budget? तो इंडियन बजट के पाइनियर जेम्स विल्सन को माना जाता है। Basically he introduced first budget of India in 1860। 1860 में ही बजट इन्होंने पेश कर दिया था, James Wilson. When was India's first budget presented? तो ये 18 फरवरी 1860 को प्रेजेंट किया गया था। चलिए अब सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू सरकार की, मतलब सरकार का जो कहाँ से पैसा आता है वो देख लेते हैं इस पार्टिकुलर फ्लो चार्ट में। तो इस चार्ट में आप देख सकते हैं सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू, सरकार की बात की जा रही है। तो sources, revenue sources of union की बात करें, जहाँ पे यूनियन का मतलब है मतलब भारतीय सरकार, भारत सरकार के कहाँ से पैसा आता है, तो कॉर्पोरेट टैक्स से आता है। जो जो कंपनियाँ हैं, कंपनियाँ हैं वो कॉर्पोरेट टैक्स पे करती हैं। इसके अलावा currency, coins, foreign exchange, legal tenders वगैरह से भी हमारा रेवेन्यू आता है। आरबीआई हमें फाइनेंस करती है, कई बार पैसा देती है, तो आरबीआई भी हमारा सोर्स है। C B I C, C B I T, C D I T बोल सकते हैं, central direct and indirect taxes जो है। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जैसे इनकम टैक्स है वो एक डायरेक्ट टैक्स है, सेल्स टैक्स है, जीएसटी है वो एक इनडायरेक्ट टैक्स है, तो यहाँ से भी हमारा पैसा आता है। इसके अलावा प्रॉपर्टी ऑफ द यूनियन, भारतीय सरकार की कुछ प्रॉपर्टी है वो भी रेवेन्यू का सोर्स है। पोस्ट ऑफिस में सेविंग की जाती है लोगों के द्वारा, जनता सेविंग स्कीम में जनता जो है पोस्ट ऑफिस में पैसा लगाती है, that is also one of the kind of sources of revenue. And foreign loans जो हम लेते हैं, हमारी सरकार जो लेती है बाहर के कंट्रियों के साथ, चाहे वो कोई इंस्टीट्यूशन से ले ले जैसे कि वर्ल्ड बैंक, या फिर किसी पार्टिकुलर कंट्री से, या फिर जो भी ऑर्गेनाइजेशन से, या फिर किसी भी कंट्री से जो लोन आता है वो फॉरेन लोन्स में आता है। पब्लिक डेप्ट से भी आता है, मतलब भारतीय सरकार क्या करती है, बॉन्ड जारी करती है, बॉन्ड जारी करके पैसा रेज करती है। वो तरीका है पब्लिक डेप्ट क्रिएट करने का, मतलब लोग बॉन्ड को खरीदते हैं, एक तरीके से सरकार उस, उनसे लोगों से लोन लेती है, that is called public डेप्ट। इसके अलावा रेलवे से भी पैसा आता है, बिकॉज अभी मर्ज तो हो ही गया है रेवेन्यू पूरा, बजट भी। तो ये हमारा यूनियन गवर्नमेंट का सोर्स था। इसके अलावा हम अगर स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो उनके रेवेन्यू कहाँ से आते हैं, तो कैपिटेशन, कैपिटेशन टैक्स एक होता है। इसके अलावा duties imposed on various activities, वहाँ से भी पैसा आता है। Direct taxes, indirect taxes state भी कलेक्ट करती है।
ठीक है, taxes on land and building and land revenue. Land revenue सबसे बड़ा जो है सोर्स होता है स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है, लैंड रेवेन्यू वगैरह सबसे बड़ा सोर्स होता है। So the Constitution of India gives government, uh, jurisdiction of to make public budget under which article? तो ये आर्टिकल है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रधान प्रावधान है या वो आर्टिकल है 112, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं उसको। Who presented the first budget of independent India? तो ये किया था फर्स्ट हमारे ये फाइनेंस मिनिस्टर थे, फर्स्ट हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? आर के शनमुखम चेट्टी। इन्होंने पहला जो है बजट इंडिपेंडेंट इंडिया का पेश किया था। On which date is the budget presented in India? तो ये प्रेजेंट किया गया था फर्स्ट फरवरी, हर, अ, साल को फर्स्ट फरवरी को पेश किया जाता है। 2017 से ये ट्रेंड, अ, जारी हुआ है, क्योंकि पहले क्या होता था, लास्ट डेट ऑफ फरवरी को बजट जारी होता था, अब इसको थोड़ा सा पहले कर दिया गया और इसको फर्स्ट फरवरी से ही जो है बजट हमारा पेश हो जाता है। <clears throat> Who is the first, uh, full time female finance minister of India? First full time female, uh, finance minister of India है निर्मला सीतारमन। 31 मई 2019 को ये, uh, बनी थी first full time female finance minister, इनसे पहले कोई नहीं था। What has been the biggest item of expenditure in the federal government budget? Biggest item of expenditure की बात हो रही है, कहाँ सबसे ज़्यादा सरकार खर्च करती है, तो वो इंटरेस्ट पेमेंट पे कर देती है, क्योंकि हमारा लोन जो है ना, हम जो लोन जनरेट करती है हमारी, अ, गवर्नमेंट, वही हमारा सबसे बड़ा जो है सोर्स ऑफ इन, अ, रेवेन्यू है, और वही पे अब लोन जितना ज़्यादा लोगे उतना ही ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो एक्सपेंडिचर भी वहीं पे सबसे ज़्यादा होता है। By whom is revenue estimate of the budget prepared in India? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसको प्रिपेयर करती है, रेवेन्यू एस्टिमेट को, ठीक है। रेवेन्यू एस्टिमेट जो है बजट का वो कौन तैयार करता है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसको तैयार करती है। Who presented India's interim budget and when? तो इंडिया का इंटरिम बजट जो है, इंटरिम बजट मध्यस्थ में ही, मतलब बीच में ही एक बजट आ जाना, वो पहला जो इंडिया का इंटरिम बजट है वो मोरारजी देसाई ने किया था। कब किया था? तो ये किया था इन्होंने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में। When was classification of planned and non planned expenditure of public expenditure in India abolish? तो ये किया गया था यूनियन बजट 2017-18 में। जो प्लान्ड और नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर क्या होता है, देखिए प्लान्ड एक्सपेंडिचर ऐसा एक्सपेंडिचर है जैसे कि मान लीजिए कि मुझे पता है कि एक 5 ईयर का प्लान है, 5 ईयर एक प्लान है, उसमें खर्च करना है, तो ये मेरा प्लान्ड एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। कुछ नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर हो जाते हैं जो all of a sudden create हो जाते हैं, नॉन प्लान्ड, पहले से हमने प्लानिंग नहीं की है बट कुछ हेड पे खर्चा तो करना ही करना है, तो वो सब नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर में आते थे। तो अभी इसको जो है, इस क्लासिफिकेशन को जो है एबोलिश कर दिया गया है यूनियन बजट 2017-18 में।
Who represented, oh, sorry, who presented the first zero based budget in India? Zero based budget क्या होता है? ये एक ऐसा बजट होता है जिसमें आ, मतलब आ, कह सकते हैं कि कोई भी आ, फालतू के खर्चे ना हो। कहने का मतलब है कि जीरो बेस्ड एग्रीकल्चर भी होता है, जीरो बेस्ड बजट भी होता है, जहाँ पे आपके लॉसेस जो है मिनिमाइज करने की कोशिश की जाती है। पहला जो है ये राजीव गांधी ने उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में इसको जारी किया था। Peter A Piher, Peter A Piher is considered the as the father of zero based budget, and zero based budgeting is was first adopted in United States of Georgia in 1993. Later uh, it was also adopted in Union, uh, US federal budget ये उन्नीस सौ उनासी में, एंड इंडिया ये uh, हमारे फर्स्ट टाइम ये जो है उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में राजीव गांधी के समय हुआ था। Which committee recommended to present the railway budget with general budget? तो ये विवेक देवरॉय कमेटी बैठी थी कि भैया रेलवे का अलग बजट आता था पहले, रेलवे का अलग बजट आता था, सत्रह में इसको मर्ज किया गया है। तो इसके लिए कमेटी बैठाई गई थी, भैया उनसे रिपोर्ट मांगा गया था। तो ये कमेटी को हेड कर रहे थे विवेक देवरॉय, और इन्हीं के नाम की ये कमेटी भी है, Vivek Debroy committee. Who as who as finance minister presented the maximum number of budgets in India? तो ये मोरारजी देसाई ने सबसे ज़्यादा टाइम पेश किया है। बहुत बड़े ये फाइनेंस में बहुत एक्सपर्टीज थी इनकी, दस बार इन्होंने जो है बजट पेश किया है। From which country is the concept of performance budget derived? Performance budget जो है ये कॉन्सेप्ट डिराइव हुआ है यूएस से, यूनाइटेड स्टेट से। मतलब कि जितना अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा किसी भी मिनिस्ट्री का, इसमें होता क्या है कॉन्सेप्ट ऑफ, अगर हम बात करें परफॉर्मेंस बजट की, तो ये होता क्या है पहले समझ लो। परफॉर्मेंस बजट में क्या होता है कि मान लीजिए मिनिस्ट्रीज है कई सारी, एक, एक हमारी मिनिस्ट्री है वाटर मिनिस्ट्री, जल शक्ति मिनिस्ट्री कहते हैं, पावर मिनिस्ट्री है, नागरिक उड्डयन मिनिस्ट्री है, सिविल एविएशन जिसे बोलते हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है, एंड सब सब ऐसे करके है। तो ये आ, होता क्या है कि इनके परफॉर्मेंसेस देखे जाते हैं, प्रीवियस परफॉर्मेंसेस, जिसका जैसा सबसे अच्छा रहेगा उसको सबसे ज़्यादा पैसा भी मिलेगा। तो concept of performance based derived ये यूएस से डिराइव हुआ है कि भाई जिसने अच्छा परफॉर्म किया उसको ज़्यादा पैसा दो। Who is responsible for preparing the economic survey in India? So his name finance minister ही करते हैं इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे में साइन किसका रहता है ये भी पूछता है, तो जो चीफ इकोनॉमिस्ट रहते हैं ना इकोनॉमिक सेक्रेटरी जो है उनका साइन रहता है। The action related to income, expenditure, debt and taxation of government are called, this are, this, these are called fiscal policy. हमेशा याद रखना फिस्कल पॉलिसी जो है सरकार लेके आती है, फिस्कल पॉलिसी, ठीक है, फिस्कल पॉलिसी जो है गवर्नमेंट लेके आती है, और, अ, जो मॉनिटरी पॉलिसी है वो कौन लेके आती है, वो आरबीआई लेके आती है, हमेशा याद रखना, ठीक है। तो फिस्कल पॉलिसी में होता क्या है, जो इनकम है, एक्सपेंडिचर है, डेट है, टैक्सेशन है, इन सबको सरकार क्या कहती है कि भैया इससे रिलेटेड जो भी एक्शंस हम लेंगे वो फिस्कल पॉलिसी कहलाएगी। Who determines the fiscal policy in India? तो फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है डिटरमाइन करती है, बट मॉनिटरी पॉलिसी की बात करें तो आरबीआई डिटरमाइन करती है। What are the four major aspects of fiscal policy? तो पहला है इसमें एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, दूसरा है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, तीसरा है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, चौथा है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। चार जो मेजर एस्पेक्ट्स हैं फिस्कल पॉलिसी के वो है allocation of resources, distribution of income, economic stability और economic development. What contributes the most to total deficit of government of India budget? तो ये fiscal deficit. What contributes the most to total deficit of government of India budget? ये है fiscal deficit. The concept of fiscal deficit was presented by, by whom? By, uh, Sukhamoy Chakravarti committee in eight, 1985, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट है ये फिस्कल डिफिसिट का, that was presented by Sukhamoy Chakravarti committee, ये आया था 1985 में। नेक्स्ट देखते हैं, who suggested the use of fiscal policy measures to rectify the great depression in 1920-30? तो ये प्रोफेसर जॉन मेनार्ड केन्स थे। इन्होंने क्या किया, केनियंस आइडियाज़ बोलते हैं इनके जो भी आइडियाज़ थे ना, केनियंस आइडिया बोलते हैं इनको। इन्होंने क्या बोला कि देखिए ग्रेट डिप्रेशन हो गया था यूएसए में, जैसा आपको पता है 1930 में ये हो गया था ग्रेट डिप्रेशन, और इसकी शुरुआत पहले से ही हो गए थे, 1920 से 30 में दिखने लग गया था। तो जॉन मेनार्ड केन्स साहब ने क्या किया, बोला कि देखिए जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है ना, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी वो फेल हो गई, वो प्रूव हो गया, क्योंकि यूएस क्या करता था, यूएस कैपिटलिस्टिक, अ, इकोनॉमी में बिलीव करता था, प्रेजेंस ऑफ लेजिस फेयर बोलते हैं, मतलब प्रेजेंस ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी। तो बोला कि ये तो मार्केट जो प्रिंसिपल है ये सब दिक्कत आ रही है, चल नहीं रहा है, फेल हो गया क्योंकि सरकार का कंट्रोल नहीं है इकोनॉमी पे, मार्केट पे। तो इन्होंने बोला कि देखो एक काम करेंगे, जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है उसके गुड ट्रेट्स को निकालते हैं और साथ में निकालते हैं हम जो सोशलिस्ट इकोनॉमी है, सोशलिस्टिक इकोनॉमी, उसके भी गुड ट्रेट्स को निकालते हैं और दोनों को मिला के एक बनाते हैं जिसे मिक्स्ड इकोनॉमी बोलते हैं, मिक्स्ड इकोनॉमी। वो इनका आइडिया था। तो ये सजेशन जो भी था, use of fiscal policy measures to rectify, rectify great depression, ये दिया था जॉन मेनार्ड केन्स ने। John Maynard Keynes, Keynesian idea भी बोलते हैं इसको, जब थोड़ा डीप में पढ़ोगे समझ में आएगा।
यहाँ इतनी जानकारी बहुत है आपके लिए। Who announce the long term fiscal policy in India, तो ये वीपी सिन्हा गवर्नमेंट ने 1986 में स्टार्ट किया था, long term fiscal policy in India, ठीक है। नेक्स्ट है the item replenishes a large part of fiscal deficit in the central government budget is domestic borrowing, ठीक है, डोमेस्टिक बोरोइंग इसका सही आंसर होगा। लार्ज पार्ट जो फॉर्म करता है fiscal deficit of the central government budget, तो वो है domestic borrowing. Who was the first chairman of the disinvestment commission? Disinvestment is a process wherein the, uh, stake of government, stake of government in public sector undertaking, public sector companies is reduced or is being sold by government, ठीक है, तो इसको डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो ये भी जो भी सरकारी कंपनी है उसमें सरकार अपना जो है स्टेक कम करती है डिसइन्वेस्टमेंट के द्वारा, और इसके लिए कमीशन फर्स्ट जो है चेयरमैन कमीशन बनाई गई थी, डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन, इसके फर्स्ट चेयरमैन थे जी वी रामकृष्णा साहब। What is an expenditure called that does not result in creation of capital or wealth in the economy, that is called revenue expenditure. दो तरीके के एक्सपेंडिचर होते हैं, पहला होता है आपके सामने ही है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, दूसरा क्या होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तो आप समझ ही गए कि वो ऐसी खर्च जिसमें कोई, अ, क्रिएशन ऑफ कैपिटल या फिर वेल्थ नहीं हो रहा है। जैसे कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में ये भी आ जाएगा कि भैया आपने सोशल सेक्टर पे खर्चा कर दिया, सोशल सेक्टर पे खर्चा किया, किसी के एजुकेशन के लिए खर्चा किया, किसी के लिए, अम, घर नहीं था तो उसके लिए हाउसिंग के लिए पैसा खर्च कर दिया, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है जहाँ पे कोई कैपिटल क्रिएट नहीं हो रहा है, बट ऐसी खर्च कर रहे हैं जहाँ पे कैपिटल क्रिएट हो रहा है, जैसे कि मशीनरी खरीदी आपने, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट कर दिया, है ना, तो ये सब खर्च ऐसे होते हैं जो फर्दर आपको आगे जाके फ़ायदा करेंगे, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं क्रिएशन ऑफ कैपिटल या फिर वेल्थ, तो ऐसे को कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं, ठीक है। तो दो तरीके के एक्सपेंडिचर मैंने बताया आपको, थोड़ा ध्यान रखिएगा। When total revenue receipts are less than the total revenue expenditure in financial year, what is it called? तो ये इसे रेवेन्यू डिफिसिट कहते हैं। सिंपल में आरडी या फिर revenue deficit is equal to सरकार का total expenditure, revenue expenditure. Revenue expenditure से मतलब मेरा ये है कि वैसे खर्च, अ, जहाँ से कोई कैपिटल क्रिएट नहीं किया गया है, माइनस वैसे इनकम, अ, टोटल रिसिप्ट। एक्चुअली मुझे, मुझे ऐसे लिखना था पहले, टोटल रिसिप्ट लिखना था पहले, ठीक है। चलिए एक मिनट, रेवेन्यू रिसिप्ट लिख देते हैं पहले, आर आर लिख देते हैं, ठीक है। तो sorry, R D is equal to क्या हो जाएगा, हम्म, हम्म तो आरडी मैंने बताया अभी, रेवेन्यू डिफिसिट जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है, रेवेन्यू डिफिसिट क्या होगा, रेवेन्यू डिफिसिट होगा आपकी रेवेन्यू रिसिप्ट आरआर जिसे कह सकते हैं माइनस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जो आपकी कमाई हुई रेवेन्यू के तौर पे, जो पैसा आया आपके पास माइनस जो आपने एक्सपेंडिचर कर दिया, उसे हम रेवेन्यू डिफिसिट कह देते हैं। नेक्स्ट है फिस्कल पॉलिसी। देखिए फिस्कल पॉलिसी में दो पार्ट है, एक तो पब्लिक रेवेन्यू है, दूसरा पब्लिक एक्सपेंडिचर है। इसको मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ताकि आपको कंप्लीट दिखे। देखिए फिस्कल पॉलिसी में मैंने क्या बताया आपको, दो हेड हैं, फ्लो चार्ट से समझ समझेंगे। पब्लिक रेवेन्यू है जिसमें रेवेन्यू रिसिप्ट है और कैपिटल रिसिप्ट है, ठीक है। वही पब्लिक एक्सपेंडिचर में रेवेन्यू रिसिप्ट है और कैपिटल रिसिप्ट है। तो देखिए रेवेन्यू रिसिप्ट में क्या क्या आएगा, रेवेन्यू रिसिप्ट में आएगा टैक्स रेवेन्यू, जो भी आपने टैक्स कलेक्ट किया लोगों से, डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो भी, तो उसमें रिग्रेसिव टैक्स हो सकता है, प्रोपोर्शनल टैक्स हो सकता है, प्रोग्रेसिव टैक्स के मेथड हो सकते हैं। नॉन टैक्स रेवेन्यू वैसे मतलब जो इनकम पे नहीं लगाया, नॉन टैक्स रेवेन्यू सॉरी, मतलब आपने टैक्स नहीं के बिना भी तो कुछ रेवेन्यू रिसिप्ट होगा, जैसे कि आपकी public income receipt through the administration, मान लीजिए कि फीस फाइन्स वगैरह पेनाल्टी, जैसे कि एक एग्जांपल अच्छा होगा कि जैसे ट्रैफिक पुलिस वाले चालान काटते हैं तो वो क्या टैक्स है? टैक्स नहीं है, वो फाइन मारा है आपको, ठीक है। कुछ फीस भी लेती है सरकारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, प्रोसेसिंग फीस, तमाम तरीके की फीस होती हैं, तो वो पब्लिक इनकम टाइप का नॉन टैक्स रेवेन्यू में आता है। इसके अलावा प्रॉफिट ऑफ पीएसयू जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, ये ऐसे अंडरटेकिंग होते हैं जिसमें सरकार का पैसा लगा होता है, तो इनके प्रॉफिट्स तो भैया सरकार की अर्निंग होगी ना, रेवेन्यू ही होगा उसका। इसके अलावा गिफ्ट एंड ग्रांट्स वगैरह से भी पैसा आ जाता है। फिर कैपिटल रिसिप्ट क्या है, ऐसा पैसा आया जो कि कैपिटल है, मतलब कि उसको जो है आप कहीं ना कहीं वेल्थ क्रिएशन में यूज कर रहे हो, जैसे कि बोरोइंग, आपने किसी देश से पैसा बोरो कर लिया, लोन रिकवरी हो गई आपकी, आपने पीएसयू को स्टेक को बेच दिया अंदर डिसइन्वेस्टमेंट, तो वो भी तो आपका कैपिटल ही है ना, उसको तो कहीं से कहीं खर्च करोगे, बेकार थोड़ी हो गया वो पैसा। स्मॉल सेविंग वगैरह, ये सब जो है कैपिटल रिसिप्ट आएगा। यहाँ पे आपको डाउट होगा रेवेन्यू में भी तो पैसा आ रहा है सर, लेकिन ये पैसा ऐसे जगह से आ रहा है जो कि फर्दर सरकार को खर्च करना है, फर्दर सरकार को जो है फिर से इसको खर्च करना पड़ेगा। मान लो जनता से पैसा इकट्ठा किया है तो सरकार की दायित्व है कि जनता के लिए फैसिलिटीज़ क्रिएट करे। टैक्स, इनकम टैक्स आप देते हो तभी तो आपको पार्क्स मिलते हैं, सड़क मिलती हैं, वो तो खर्च हो जाता है ना, तो इससे कैपिटल क्रिएशन नहीं होता है, ठीक है, या फिर आपके ऊपर खर्च हो जाता है। फिर आता है इधर आ जाए तो कैपिटल रिसिप्ट क्या होता है इसका, तो बोरोइंग ये सब मैंने बता दिया। फिर आते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर पे, ये हमने रेवेन्यू सेक्शन देख लिया। एक्सपेंडिचर सेक्शन पे आए तो आप देख सकते हैं कि रेवेन्यू रिसिप्ट होता है और कैपिटल रिसिप्ट होता है। यहाँ पे तो यहाँ पे क्या होगा, रेवेन्यू रिसिप्ट कहाँ से आएगा, public income receipt through administration profit, gift grants और ये सब आपके लोन टू स्टेट आपने दे दिया है तो ये आपका, ठीक है, एक्सपेंडिचर आ गया, एक्सपेंडिचर ऑन एसेट क्रिएशन। ये सब दो हेड में आपके फिस्कल पॉलिसी सरकार जो है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है, इसको डिसाइड करती है। In which year was the fiscal responsibility and budget management, इसको एफ आर बी एम बोलते हैं act, F R B M act बोलते हैं। ये 2003 में आया था। इसमें क्या बोला गया कि भैया आ, सरकार की कुछ दायित्व होंगी कि जो फिस्कल डिफिसिट है उसको कंट्रोल करेगी, वो सारे एफर्ट लगाया जाए कि फिस्कल डिफिसिट को ना विद इन एक रेंज में रखा जा सके। इसके लिए fiscal responsibility and budget management act लाया गया 2003 में। चलिए टाइप्स ऑफ डिफिसिट्स देख लेते हैं। तो कितने तरीके के डिफिसिट्स होते हैं। एक तो बजट डिफिसिट होता है, इसका मतलब ये है कि टोटल एक्सपेंडिचर जो है सरकार का और टोटल उसमें से माइनस कर दो टोटल रिसिप्ट, तो अगर ये जो है ये माइनस में आ गया तो बजट डिफिसिट हो जाएगा। कई बार बजट सरप्लस भी होता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत ही ये मैं कहूँगा कि एक अच्छा ये एग्जाम्पल नहीं है, ऐसे फॉर्मूला गलत लिखा गया है, बट मैं आपको बताता हूँ बजट डिफिसिट की जगह कई बार बजट सरप्लस भी आता है। तो ये अगर जो वैल्यू है, मान लीजिए कि टोटल एक्सपेंडिचर सौ रुपये है और टोटल रिसिप्ट जो है एक सौ, चलो नाइन्टी नाइन ही है, तो यहाँ पे क्या आया, वैल्यू आई प्लस में, प्लस में आई, बट टोटल मतलब एक्सपेंडिचर आपका ज़्यादा है, खर्च ज़्यादा है, तो उसको उस सेंस में लो, खर्च आपने ज़्यादा किया है तो इसका मतलब डिफिसिट तो होगा, आपका आय था कम, खर्च ज़्यादा कर लिया, डिफिसिट हो गया। लेकिन मान लो कि ऐसा हुआ कि खर्च हुआ 99 और रिसिप्ट हो गया आपका 100, तो आपके पास क्या है, माइनस वन आया, इसका मतलब कि यहाँ पे आपका जो रिसिप्ट है ना वो ज़्यादा हो गया, तो ये होगा बजट सरप्लस, ठीक है। समझने की कोशिश करो, आय से ज़्यादा खर्च बजट डिफिसिट, आय से कम खर्च बजट सरप्लस। सो नेक्स्ट है रेवेन्यू डिफिसिट। रेवेन्यू डिफिसिट में क्या होता है, revenue expenditure minus revenue receipt होता है। ऑब्वियसली रेवेन्यू अगर एक्सपेंडिचर जो है, रेवेन्यू जो आपने खर्च ज़्यादा कर दिया अगर रेवेन्यू रिसिप्ट से, तो आपका डिफिसिट ही आएगा। अगर आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम हुआ रेवेन्यू रिसिप्ट से तो रेवेन्यू सरप्लस भी आता है। फिस्कल डिफिसिट में क्या होता है, टोटल एक्सपेंडिचर आपने टोटल एक्सेप्ट बोरोइंग की बात हो रही है, total expenditure minus total receipt जो है, यहाँ पे बोरोइंग आउट हो जाता है। इसमें क्या बोरोइंग भी रहता है, इसमें बोरोइंग भी रहता है, इसमें बोरोइंग आउट हो जाता है एक्सेप्ट बोरोइंग, तो इसे हम फिस्कल डिफिसिट कहते हैं। जब प्राइमरी डिफिसिट क्या होता है, fiscal deficit minus interest payment अगर घटा दो तो आपके हो जाएगा प्राइमरी डिफिसिट, ठीक है।
इफेक्टिव रेवेन्यू डिफिसिट क्या होता है? This is total revenue deficit minus grant for creation of capital asset, that is called effective revenue deficit. और एक होता है monetise fiscal deficit. It is that part of the fiscal deficit which is covered by borrowing from the RBI. क्या हुआ? मोनिटाइज्ड फिस्कल डिफिसिट मतलब कि कई बार जानबूझ के सरकार फिस्कल डिफिसिट करवाती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च किया जा सके। फिस्कल डिफिसिट मतलब क्या समझे, आपका एक्सपेंडिचर ज़्यादा है रेवेन्यू से, और ऐसी कई बार ना सरकार आरबीआई के थ्रू करवा देती है, बोलती है कि आरबीआई आप मुझे मान लो मुझे डेढ़ सौ रुपये खर्चा करना है, मेरे पास सौ ही रुपये है, तो मैं क्या करूँगा आरबीआई से पचास रुपये ले लूँगा, मैं सरकार हूँ, ठीक है, जस्ट मुझे सरकार समझो, मैंने आरबीआई से पचास रुपये एक्स्ट्रा ले लिया। अब आरबीआई तो मेरे से मेरे सरकारी ही बॉडी है, तो वो बट अब मेरे पास पचास रुपये एक्स्ट्रा हो गया, तो मैं फिस्कल डिफिसिट तो आएगा ही, क्योंकि एक्सपेंडिचर मैं करने वाला हूँ डेढ़ सौ और, और मेरी आय है कितनी, जो मेरा रेवेन्यू है वो है रिसिप्ट मेरा है सौ रुपया, तो यहाँ पे मेरा पचास रुपये का तो डिफिसिट आएगा ही, लेकिन हम मैंने आरबीआई से ले लिया है पैसा, तो ये मोनिटाइज फिस्कल डिफिसिट हो जाएगा, मोनिटाइज्ड फिस्कल डिफिसिट हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the purpose of Nirvik Yojana. ये सर, ये सवाल पूछा भी गया है कई बार एग्जाम्स में। तो निर्विक ये आई थिंक 2021 वाले बजट में आया था क्या, हाँ कुछ ऐसे ही है। तो निर्विक योजना जो था ये, ये था हायर एक्सपोर्ट क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ये निर्यात से संबंधित है, एक्सपोर्ट से संबंधित है, इसलिए देखो निर, निर मतलब निर्यात, निर्विक। तो निर्विक जो था ये एक्सपोर्ट क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड था, ठीक है, higher export credit distribution. Which deficit is defined as the, uh, return received after deduce, deducting interest payment from the fiscal deficit, ये है प्राइमरी डिफिसिट। इसका फॉर्मूला सही देख लिया था हमने, अब आगे बढ़ेंगे। What is gained by reducing, what is gained by reducing the grant of creation, grant for creation of capital assets from the revenue deficit, इसको हम बोलते हैं effective revenue deficit. What is gained by reducing the grant for creation of capital assets from revenue deficit, that is called effective revenue deficit. Who suggested the concept of effective revenue deficit? तो ये कॉन्सेप्ट दिया था रंगराजन कमेटी। ये रंगराजन साहब, सी रंगराजन की बात हो रही है, ये फॉर्मर आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। सो इन्होंने सजेस्ट किया था on the concept of effective revenue deficit, Rangarajan committee on the public expenditure का ये सजेशन था। In the parliament, in the parliament in the subject of budget related process, the policy of, uh, reducing the amount of demand to 1 rupee is called policy cut motion. ठीक है, in parliament subject of budget related process, the policy of reducing amount of demand to 1 rupee is called policy cut motion. तो ये जब आप पॉलिटी पढ़ोगे ना, वहाँ भी ये जब कट मोशंस वगैरह पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, मतलब होता क्या है कि मान लीजिए कि हर मिनिस्ट्री जो है ना, अपने हर डिपार्टमेंट जो है, हर मिनिस्ट्री अपना प्रोजेक्ट करती है कि मुझे इस साल इतना पैसा चाहिए। मान लीजिए मैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइन फाइनेंस तो नहीं बोलेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट हूँ, तो मैंने बोला कि मुझे आज इस साल ना डेढ़ लाख करोड़ रुपए चाहिए, डेढ़ लाख करोड़ रुपए चाहिए, ये मेरा डिमांड है, ठीक है, ये मेरा डिमांड है बजट का। तो बजट पे वोटिंग होती है, आपको पता है पार्लियामेंट में वोटिंग होती है, इसको अप्रूव करना पड़ता है। तो वोटिंग में क्या होगा, जो अपोजिशन वाले मेनली क्या करते हैं, पॉलिसी कट मोशन लेके आएंगे, बोलेंगे कि इस डिमांड को ना एक रुपये कर दो, एक रुपये कर दो, मतलब इसकी कोई वर्थ ही नहीं रह जाएगी। इस मोशन को हम कहते हैं politic cut motion, policy cut motion. In which year was the outcome budget presented in India for first time? तो ये 2005 में किया गया था, outcome based budget. Outcome based budget क्या होता है? Same performance based budget type का है ये। तो इसमें क्या होता है, अगेन आउटकम देखा जाता है कि भैया आउटकम कैसा आ रहा है, उसके हिसाब से जो है पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। आउटकम अच्छा है तो अच्छा वहाँ पे फिर से पैसा लगाओ, आउटकम बुरा आया तो वहाँ पे पैसा लगाने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है the general budget presented for the financial year 1973-74 is known as, this is known as black budget. जो जनरल बजट फाइनेंशियल ईयर दो उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में पेश की गई थी उसको ब्लैक बजट कहा जाता है। By what other name is zero based budget known as, तो इसे सनसेट बजट भी बोलते हैं, जीरो बेस्ड बजट को सनसेट बजट भी बोलते हैं। How much has the deposit insurance and credit guarantee corporation been increased by increasing the scope of deposit insurance for the depositor? तो ये है 5 लाख। तो क्या है डी आई सी जी सी बोलते हैं इसको। ये क्या होता है कि मान लीजिए कि आपका कुछ पैसा है, मान लीजिए आई सी आई सी आई बैंक में, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, बैंक पूरी नहीं है आई सी आई सी बैंक <laughs> ऐसे मत लेना। आई सी आई सी आई बैंक में आपने 50 लाख रुपये लगा दिए, रख दिए, मतलब डिपॉजिट कर दिए, आपका पैसा है या अकाउंट है, 50 लाख रुपये पड़ा हुआ है। अब ये, अ, जो है ये आई सी आई सी आई बैंक जो है डिफ़ॉल्ट कर गई, यहाँ पैसा ख़त्म हो गया, डिफ़ॉल्ट हो गया, यहाँ पे पैसा है ही नहीं, डिफ़ॉल्ट हो गया। तो क्या आपका 50 लाख का 50 लाख डूब जाएगा? जी नहीं। आपको जो है ना, आपका डिपॉजिट इंश्योरेंस के अंडर आपको जो है deposit insurance credit guarantee corporation एक कॉरपोरेशन है जो आपको एटलीस्ट 5 लाख तो देगी ही देगी। मतलब कि आपका जितना भी अमाउंट हो, जितना भी अमाउंट हो अबव अगर 5 लाख है, मान लीजिए किसी का 7 लाख है, तो अगर डिफ़ॉल्ट हो गया तो आपको 5 लाख मिनिमम मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका 50 लाख है, 1 करोड़ है, 50 करोड़ है, तब भी आपको 5 लाख ही मिनिमम मिलेगा अगर बैंक डिफ़ॉल्ट हो जाए तो। Through which bill does the finance minister proposed, propose to plant new taxes reform the reform the existing tax structure और approve plan in the same way, ये फाइनेंस बिल आता है, ठीक है। फाइनेंस बिल, बिल के थ्रू फाइनेंस मिनिस्टर क्या करते हैं, प्रपोज करते हैं, नया कोई टैक्स लाना हो, भैया मेरा काम नहीं चल रहा और पैसा चाहिए, तो कोई नया टैक्स भी आता है कई बार, इंटरटेनमेंट टैक्स, ये टैक्स, सर चार्जेस, ऐसे कुछ लगाना हो तो वो रिफॉर्म करेंगे, एग्जिस्टिंग टैक्स स्ट्रक्चर को बदल देंगे, स्लैब भी बदल देते हैं, ये सब किया जाता है फाइनेंस बिल ला के। बिल अप्रूव होगा, एक्ट बनेगा, तभी जाके अप्रूव होता है। John Mathai, John Mathai had distinction of presenting the first union budget, union budget of the Indian Republic in 1950। देखिए, एक मैंने बोला था सनमुखन चेट्टी, उन्होंने पहला जो है इंटरिम गवर्नमेंट में बजट पेश किया था, बट जॉन मथाई ने जो है ना इनको डिस्टिंक्शन मिला हुआ है, इन्होंने प्रेजेंट किया था first union budget in Indian Republic, मतलब भारतीय सरकार रिपब्लिक बन गई थी 1950 के बाद। हम जानते हैं कि हम गणतंत्र कब हुए थे, 26 जनवरी 1950 के बाद ही तो हुए थे, तो उस साल का जो बजट था वो किया था इन्होंने जॉन मथाई साहब ने, इसलिए इनको डिस्टिंक्शन मिला है first union budget in Indian Republic में पेश करने का। नेक्स्ट है, uh, in order to meet the fiscal deficit arising out of budgetary practices in a financial year, which debt is received from internal and external sources, तो इनको बोलते हैं पब्लिक डेप्ट, ठीक है। In order to meet the fiscal deficit arising out of budgetary practices in financial year, which debt is received from the internal and external sources, इस डेप्ट को बोलते हैं पब्लिक डेप्ट, पब्लिक डेप्ट बोलते हैं इसको। Uh, when there is a decrease in private expenditure on investment due to government expenditure, what is it called? This is called crowding out effect. तो क्राउडिंग आउट इफेक्ट को थोड़ा और डिटेल में बताता हूँ। होता क्या है, uh, सरकार क्या करती है, अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देती है। मतलब सरकार खुद क्या करती है, कई सारे स्कीम में अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देती है। जैसे मान लीजिए कि मेरा फाइव ईयर का प्लान है, फाइव ईयर का प्लान है, यहाँ पे मैंने खूब सारा पैसा दे दिया। अब देखिए प्राइवेट सेक्टर को भी तो पैसा चाहिए, प्राइवेट सेक्टर को भी तो पैसा चाहिए, तो उसके पास अब जो है पैसा बच ही नहीं रहा है, ना सरकार से वो जनरेट कर पा रही है, ना लोगों से कर पा रही है। तो इससे क्या प्राइवेट एक्सपेंडिचर में डिक्रीज होगा। सरकार खुद ही क्या कर रही है, बैंकों से, आरबीआई से पैसा ले लेके खर्च कर रही है खूब। सपोज मोनिटाइज्ड डिफिसिट, अ, फाइनेंस कर रही है फिस्कल, तो उस केस में क्या सरकार ने जो पैसा प्राइवेट सेक्टर को मिलना चाहिए था उसको क्राउड आउट कर दिया, क्राउड आउट कर दिया मतलब मार्केट से बाहर कर दिया, तो प्राइवेट को पैसा उतना मिल ही नहीं पाएगा। This effect is called crowding out effect, crowding out effect. अब देखिए यूनियन बजट 2022-23 की थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। इसमें, अ, चार प्रायोरिटीज एरिया पे फोकस किया गया था। हालांकि बुक लेटेस्ट है इसीलिए ये सब चीज़ मिल जा रही है, वरना मिलती नहीं है। तो इसको फ्लो चार्ट में देख लीजिए। वो चार जो प्रायोरिटी एरिया है वो है पीएम गति शक्ति, पीएम गति शक्ति लॉजिस्टिक से रिलेटेड है। दूसरा है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक वगैरह भी इसमें बनाना पीएम गति शक्ति में। दूसरा है इंक्लूसिव डेवलपमेंट। तीसरा है इंक्लूसिव डेवलपमेंट क्या होता है, ऐसा डेवलपमेंट जो कि जिसका देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ तो करती है लेकिन उसका ग्रोथ जो है ना, जो पैसा हम जनरेट करते हैं वो नीचे तक नहीं जाता है, मतलब लोअर स्ट्राटा तक पहुंच जाए वैसा नहीं हो पाता है। तो इसके लिए हमारा एजेंडा रहता है कि इंक्लूसिव डेवलपमेंट होता है, होना चाहिए, मतलब कि सबका साथ सबका विकास वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है, सबका विकास होना चाहिए, इंक्लूसिव डेवलपमेंट बोलते हैं। नेक्स्ट है productivity enhancement and enhancement and investment, sunrise opportunity, energy transition और क्लाइमेट एक्शन तीसरा हमारा प्रायोरिटी था। और चौथा प्रायोरिटी है फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो ये चार प्रायोरिटी पे सरकार ने बजट पेश किया था। खैर नेक्स्ट है the dividend distribution tax that is DDT was abolished by government of India during the budget of 2020-2021। The dividend, uh, distribution tax that is DDT was abolished by government of India during budget of 2020-2021. From which year is the beginning of fiscal policy considered? तो ये कंसीडर किया जाता है सिंस 1936 से। सिंस 1936 से beginning of fiscal policy consider किया जाता है इस साल को। What does Amrit Kaal referred to in, uh, to in budget 2022-2023? तो अमृत काल का जो है ये this is the period from, uh, 75 year to 100 years of India's independence. This is the period from 75 years to 100 years of India's independence. आज़ादी का अमृत काल, ठीक है। Uh, the concept of fiscal deficit was presented by the Sukhamoy Chakravarti Committee in year 1985. तो ये जो कॉन्सेप्ट है फिस्कल डिफिसिट का, this was presented by Sukhamoy Chakravarti Committee in the year 1985. What measures और instruments does the fiscal policy make it impact on? तो ये होता है budget, taxes, public expenditure and debt. This is, these are the measures और instruments that make impact on the fiscal policy. Budget हो गया, मतलब आप किस तरीके का बजट पेश करते हैं उस पर आपकी फिस्कल, अ, पॉलिसी जो है डिपेंड करेगी। आप ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, आपका किस तरीके का बजट है, बजट पे सब कुछ डिपेंड करता है। आपका टैक्सेस का स्ट्रक्चर कैसा, वो भी फिस्कल पॉलिसी आपका डिटरमाइन करता है। पब्लिक एक्सपेंडिचर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, पब्लिक डेप्ट आप जनरेट करते हैं कि नहीं, ये सब, अ, फिस्कल पॉलिसी के इंपॉर्टेंट बेसेस हैं, कहने का मतलब मेजर्स हैं। Which measures are adopted under the, uh, fiscal policy during economic recession? तो ये था lowering tax rate to increase, increase aggregate demand and fuel economic growth. तो ये देखिए, ये तो एडॉप्ट हमने ना, अ, जब एक कोविड नाइन्टीन का वेव आया था तब भी ये हमने किया था, हमने लोअर, आरबीआई ने लोअर कर दिया था रेट को, और उस समय लोन लेना बड़ा आसान हो गया था। अभी भी आसान है, अभी भी इतना मुश्किल नहीं है, बड़ी आसानी से आप लोन मांगो, मुंह खोलो, बैंक तुरंत लोन दे दे रहे थे, मतलब पैसा बहुत सस्ते दर पे मिल रहा था, टैक्सेस काफ़ी कम रेट पे आपको दिए जा रहे थे लोन।
इससे क्या हुआ, सरकार ने डिमांड जनरेट किया था मार्केट में, क्योंकि डिमांड जनरेट करना बहुत ज़रूरी था, पैसा होगा तभी तो डिमांड आएगा। When was ad hoc treasury bill system abolished to meet the budget deficit in India? तो ये एबोलिश किया गया था थर्टी फर्स्ट मार्च 1997 को। थर्टी फर्स्ट मार्च 1997 को ये एबोलिश किया गया था। What is rate of TDS proposed in Union Budget 2022-2023 on payment made in relation to transfer of virtual digital asset? तो ये 1% का किया गया। कहने का मतलब है कि अगर आप वर्चुअल डिजिट एसेट जो है, जैसे कि, अ, क्रिप्टो करेंसी वगैरह का ट्रांजेक्शन कर रहे हो, तो उस पर भी टैक्स देना पड़ेगा। वो टैक्स होगा 1% का। जिस, जितने वर्थ का आप ट्रांजेक्शन कर रहे हो उसका 1% सरकार ले लेगी टीडीएस। टैक्स, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स बोलते हैं टीडीएस को। How much, uh, increase in capital expenditure for financial year 2022-2023? तो ये 35% का जो है इंक्रीज किया गया है कैपिटल एक्सपेंडिचर पे, जो कि एक पॉजिटिव साइन है, पॉजिटिव साइन है। One class one TV channel program of PM e Vidya will be expanded from 12 to how many TV channels? तो ये 200 चैनल्स को, 12 चैनल जो है initially one class one TV channel program किया गया था 12 चैनलों पे, इसे अब एक्सपेंड करके 200 चैनल पे। ये सब कोविड के वजह से हुआ था कि भैया, अ, कहीं ना कहीं क्वालिटी एजुकेशन जो है अगर फ्री में आपको टीवी चैनल पे मिल जाए, तो पीएम ई विद्या स्कीम लाया गया था इसी के लिए, क्योंकि वैसे लोग जो अमीर हैं उनके लिए तो कोर्सेज खरीद के पढ़ना बहुत आसान है, जो लेकिन फ्री में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी थोड़ा क्वालिटी एजुकेशन मिल जाए, तो इसके लिए पीएम ई विद्या स्कीम आया था, जिसमें एक क्लास हर एक चैनल पे अपलोड होगा। ऐसे करके कुछ 12 चैनल चु-, चुने गए थे और इसकी संख्या जो है अब 200 बना दी गई है। पीएलआई स्कीम है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, इसको 14 सेक्टर्स में दिया गया है। इंपॉर्टेंट जो कोर सेक्टर्स होते हैं जहाँ से सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और, अ, एम्प्लॉयबिलिटी जहाँ पे है ज़्यादा। So in 14 sectors with the potential to create how many new jobs according to the budget 2022. So it has potential of creating 60 lakhs jobs, and this is a big, big number, although, uh, the unemployment <laughs> rate is continuously increasing, but okay, 60 lakh अगर जो है जॉब क्रिएशन हो जाए तो अच्छी बात है। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> In which union budget was effective revenue deficit introduced? So this was, uh, introduced in budget 2011 and 2012. ठीक है, union budget effective revenue deficit के बेसिस पे। ठीक है, at what rate will be ta-, uh, taxed on any, uh, income from transfer of virtual digital asset? तो ये 30% है। ठीक है, 30% का है।
कोई भी अगर आपका इनकम आता है वर्चुअल डिजिटल एसेट पे, कोई भी अगर इनकम आता है, मान लीजिए आपने क्रिप्टो करेंसी से इनकम जनरेट किया, मान लीजिए आपने एक लाख की क्रिप्टो करेंसी खरीदी थी और अब ये एक लाख की जो है क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी हो गई दो लाख की, तो आपने एक लाख का प्रॉफिट जनरेट किया, तो इस एक लाख में से तीस परसेंट सरकार को आपको टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि एक लाख का तीस परसेंट थर्टी थाउजेंड आपका जो है टैक्स में ही चला जाएगा। तो इसके बाद जो है ना सीवा विवा कौन कौन से वो सब क्रिप्टो करेंसी थे जो बूम मार गए थे, एक एक दिन में लोगों को दो दो तीन तीन लाख का प्रॉफिट दे रहे थे, वो सब गायब हो गए। So how many PM Gati Shakti cargo terminals will be built for multi-modal logistic facilities during the next three years as per the Union Budget 2022-2023? तो टोटल हंड्रेड जो है मल्टी मॉडल गति शक्ति के तहत, गति शक्ति कार्गो टर्मिनल के तहत मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक फैसिलिटीज़ बनाई जाएंगी। पहला जो है ये आसनसोल में बना दिया गया है, ठीक है। ऐसे ही सौ जो है तीन साल में सौ ऐसे मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक फैसिलिटीज़ वाले टर्मिनल्स बनाए जाएंगे। How many private how many private projects are planned to be set up in Union Budget 2022-2023 for coal gasification and conversion of coal into chemical for industry? ये टोटल फोर जो है प्रोजेक्ट्स, प्राइवेट प्रोजेक्ट्स लाए गए हैं, four. As per the date given in Economic Survey 2011-2022, which of the following states had highest net state domestic product at current price in the year 2021-2020, 2020-2021? यह तमिलनाडु, तमिलनाडु इसका सही answer. What percentage of GDP is estimated to be uh, the capital expenditure in the year 2022-2023? तो ये है 2.9%, 2.9%. How many times Nirmala Sitharaman presented the budget in parliament? तो ये मैंने तीन बार जो है बजट को पेश किया है निर्मला निर्मला सीतारमन ने। What is the total budget outlay for health and wellbeing in budget 2021 2021 2022? तो ये 2.32 लाख करोड़ का बजट पेश किया गया था। According to Economic Survey 2021-2022, which state of India had highest production of maize in the year 2020-2021? तो ये कर्नाटक है। As per Union Budget 2022-2023, the fiscal deficit in the financial year 2022-2023 is estimated to be what percentage of GDP? ये है 6.4%. When was the first budget of independent India introduced? तो ये इंट्रोड्यूस किया गया था उन्नीस सौ सैंतालीस में बाई आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा, आर के शनमुखम चेट्टी के द्वारा। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स एलपीआई आता है। This is an inter interactive benchmarking tool that is released by World Bank Group, ठीक है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के द्वारा ये रिलीज किया जाता है। अब हम देखेंगे agriculture and allied sectors. So agriculture and allied sector में पहला पॉइंट आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आ, The agriculture sector belongs to primary sector of Indian economy. ठीक है, प्राइमरी सेक्टर ऑब्वियसली तीन तरीके के सेक्टर होते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में बताया था, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्सरी। तो एग्रीकल्चर जो है वैसी चीज़ है जिसमें खेती बाड़ी एंड नेचुरल रिसोर्स का एक्सट्रैक्शन वगैरह ये सब प्राइमरी सेक्टर में आता है। And agriculture and allied sector means farming, fishing, animal husbandry, animal husbandry and horticulture. तो कहने का मतलब है कि एग्रीकल्चर में खाली एग्रीकल्चर मत समझो, एलाइड एक्टिविटी में क्या क्या आ जाएगा, फार्मिंग तो है ही एग्रीकल्चर, फिशरी कर रहे हैं वो भी आपके एलाइड एक्टिविटी में आ जाएगा, एनिमल हस्बेंड्री मतलब कोई मुर्गी पालन, अम, ये, अ, सुअर प्ल-, पालन, बकरी पालन ऐसे कर रहा है, that is called animal husbandry. इसके अलावा हॉर्टिकल्चर भी होता है, ठीक है, मतलब, अ, हॉर्टिकल्चर में जैसे खेती बाड़ी आप, अ, उसकी कर रहे हो, फूल पौधों की, फत-, फूल पत्तियों की, या फिर आप, अ, जैसे, अ, वेजिटेबल्स वगैरह कर रहे हो, that all comes under horticulture. So under which list is agriculture placed in Indian constitution? तो ये प्लेस किया गया स्टेट लिस्ट में, जो कि सेवन शेड्यूल का पार्ट है, स्टेट लिस्ट जो कि सेवन शेड्यूल का पार्ट है। What is the total number of agro ecological zones in India? तो total number of agro economic ecological zones जो है वो 20 है इंडिया में। Under whose chairmanship was the agricultural price commission setup? तो ये किया गया था प्रोफेसर एम एल दंतवाला के, अ, चेयरमैनशिप में, professor M L Dantwala. When was agriculture price commission renamed to agriculture cost and price commission C A C P? तो ये किया गया था इन द ईयर 1985 में, इन द ईयर 1985 में। In which year was the agriculture price commission establish? तो ये हुआ था 1965 में, 1965। These are the facts you have to remember. Where is the headquarter of agriculture cost and price commission? ये वैसी कमीशन है जो कि एमएसपी डिसाइड करने में बहुत हेल्प करती है, तो ये इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, नई दिल्ली। Which is the highest apex और हाईएस्ट और the apex organisation of agricultural marketing cooperatives at national level? तो इसको नाफेड बोलते हैं। नाफेड क्या होता है? नेशनल, अ, एग्रीकल्चर, अ, कुछ ऐसे रिलेटेड है, नाफेड, ठीक है। नेक्स्ट है national academy of agricultural research management, जिसका एन ए ए आर एम है शॉर्ट में, ये हैदराबाद में लोकेटेड है। How often is the minimum support price has been recommended by C A C P, that is commission for agriculture cost and price, ये twice in a year, twice in a year दिया जाता है, दो बार साल में। जब भी मतलब सोइंग से पहले ही बता दिया जाता है कि भैया इस बार जो राइस की होगी, अ, एम एस पी वो इतनी होगी, इस बार जो, अ, वीट की होगी इतनी होगी। तो इससे क्या होता है, फार्मर्स में एक नई ऊर्जा आ जाती है कि भैया इस साल इतना फिक्स्ड, अ, एश्योर्ड इनकम तो होगा ही होगा, ठीक है। तो इसमें प्रोडक्शन अपने हिसाब से मोल्ड कर पाते हैं, है ना, सब कुछ। So the commission for agriculture cost and price, uh, currently declares the price of total 22 crops under the minimum support price In which 14 crops are kharif crops, 6 are rabi crops and 2 are commercial crops, that is jute and copper, jute and copra, sorry jute and copra जो है ये दो जो है कॉमर्शियल क्रॉप है, मतलब टोटल 22 है। ये पूछता है कई बार, आपको याद होना चाहिए। Which method is use to measure agricultural income in India? तो ये आउटपुट मेथड से हम मेजर करते हैं, आउटपुट मेथड, ठीक है। In <clears throat> which state multipurpose sea seaweed park will be setup? तो ये तमिलनाडु में, सी वीड के मतलब है जो मछली वछली के लिए, ठीक है। मल्टीपर्पज सी वीड पार्क जो है ये तमिलनाडु में बनाया जाएगा। In which year the minimum support price for the food grain started? तो ये उन्नीस सौ चौंसठ में स्टार्ट हुआ था on the recommendation of Laxmikant Jha committee. Laxmikant Jha committee के रिकमेंडेशन पे ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ। <clears throat> When was national land records, when was national land records, uh, modernization program started? तो ये 2008 में स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि, uh, मतलब पुराने समय में क्या ना लैंड रिकॉर्ड बिल्कुल क्लियर uh, नहीं था, टाइटल्स क्लियर नहीं है, लोग लड़ रहे हैं, पुराने दादा परदादा के भी दादा परदादा के नाम से चला आ रहा है। तो ये मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम 2008 में स्टार्ट हुआ था कि भैया जो एक्चुअल टाइटल होल्डर है उसको एक्चुअल उसके नाम पे टाइटल होना भी चाहिए document wise. An agriculture land that is less than 1 hectare is called, this is called marginal holdings. देखिए लेस देन 1 हेक्टेयर तो भैया स्मॉल होल्डिंग हो जाएगा, मार्जिनल नहीं होगा। अच्छा ठीक है, हाँ मार्जिनल सबसे पहले होता है मार्जिनल, फिर होता है स्मॉल, और फिर होता है बिग होल्डिंग्स। आई थिंक थोड़ा गड़बड़ हो गया। सबसे पहले स्मॉल होता है, फिर मार्जिनल होता है, फिर बिग होल्डिंग्स होते हैं। तो ये जो 1 हेक्टेयर से नीचे आएगा यहाँ पे स्मॉल होल्डिंग आएगा, मार्जिनल नहीं आएगा। मार्जिनल जो होता है वो आपके 1 से लेकर 2 के बीच के जो होता है वो मार्जिनल होल्डिंग में आता है। तो यहाँ पे स्मॉल होल्डिंग आना चाहिए। Who estimates the fair and profitable price of sugar cane? तो ये होता है cabinet committee on economic affairs, इसको डिसाइड करता है fair and profitable price of, because ये एमएसपी के अंडर नहीं आता है तो कोई ना कोई तो अथॉरिटी, नोडल अथॉरिटी होनी चाहिए। तो इसके लिए है अपनी cabinet committee on economic affairs. <clears throat> The first agricultural census was done in the year 1970 under the World Agricultural uh, Computation Program in India. Thereafter, agricultural census has been conducted in three phases at interval of every 5 years. ठीक है, एग्रीकल्चर सेंसस होता है जिसमें क्या होता है एक्चुअली लाइव स्टॉक का भी सेंसस कर देते हैं, एग्रीकल्चर का भी सेंसस करते हैं, देखते हैं क्या लैंड का स्टेटस है, कैसे क्या कौन किसमें डिपेंडेंट है लैंड पे, है ना, कितना कौन सा आदमी एग्रीकल्चर बेस्ड जीवन जीविका जी रहा है, लाइवलीहुड उसका वही से आ रहा है, ये सब चीज़ें इसमें मेजर की जाती हैं।
डेटा कलेक्शन होता है। So the weather based crop insurance scheme was first implemented in India in the state of Karnataka. Karnataka में ये इम्प्लीमेंट किया गया था। National Agritech Project is funded by which international funding agency in India? तो ये है World Bank. World Bank is the right answer. Why has the government of India decided to set up a price stabilization fund? So this was decided to keep the prices of tea, coffee, rubber and tobacco stable. क्या किया था? प्राइस स्टेबलाइजेशन, स्टेबलाइजेशन फंड लाया गया था, ठीक है। In which year was the National Food Security Mission started? तो ये हुआ था ईयर 2007-8 में, financial year, National Food Security Mission. UNDP has called Professor M S Swaminathan the father of economic ecology. ठीक है, ये क्या है, ये थोड़ा सा ना एम एस स्वामीनाथन मतलब इकोलॉजिकली इफेक्टिव, मतलब ऐसे ना हो कि फा-, फार्मिंग कर रहे हो और मैं, हम्म, उसको एकदम बर्बाद कर दिया लैंड को, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Verghese Kurien is associated with white revolution, दूध की क्रांति से रिलेटेड है ये वर्गीज कुरियन, ये केरला के थे, केरला के हैं। मेजर एग्रीकल्चरल रिवोल्यूशंस देख लेते हैं। Green revolution as you know food grain से रिलेटेड है, अ, जिसमें मेनली वीट और राइस रिलेटेड है। White revolution milk and dairy product से रिलेटेड है। Silver revolution eggs and poultry से रिलेटेड है। येलो रिवोल्यूशन ये ऑयल सीड से रिलेटेड है। ब्लू रिवोल्यूशन ये this is related to fisheries. Pink revolution is related to prawns and onions. Golden revolution with honey and golden fibre revolution with jute. Silver fibre revolution is related to cotton. Neem coated urea, this was very famous in 2015। ये क्या हुआ कि यूरिया में नीम कोटेशन कोट डाल दिया गया ताकि जो है यूरिया की क्वालिटी बढ़ जाए, उसका जो है क्वालिटी बढ़ जाए और न्यूट्रिशनल लेवल बढ़ जाता है उससे। So neem coated urea policy was adopted in which year? तो ये अडॉप्ट किया गया था 2015 में। As per 2018 agricultural, uh, as per 2018 agriculture employed more than 50% of the Indian workforce. सही बात है, ये अभी भी मोर देन 50% लोग जो है लिवलीहुड के लिए एग्रीकल्चर पे ही डिपेंडेंट है। एंड कंट्रीब्यूशन जो है जीडीपी में इसका काफ़ी कम है, 17 टू 18% ही है जीडीपी में कंट्रीब्यूशन, विच इज मीएगर, बहुत कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Indian National Agriculture Cooperative Marketing Federation, this is in short NAFED, is related to, this is related to agriculture, agricultural marketing. NAFED एक ऐसा बॉडी है, एक फेडरेशन है जो कि एग्रीकल्चरल मार्केटिंग, मार्केटिंग में इसका रोल है, कोऑपरेटिव मार्केटिंग में इसका रोल है। Where is Indian Pasture and Fodder Research Institute located? So this is located in Jhansi, UP. Jhansi, UP. At what price does government purchases food items? तो ये इस, इस प्राइस को जिस प्राइस पे ये खरीदती है गवर्नमेंट, वो उसे हम कहते हैं प्रोक्योरमेंट कॉस्ट। प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कहते हैं, ठीक है, प्रोक्योरमेंट कॉस्ट कहते हैं, मतलब जिस रेट पे गवर्नमेंट खरीदती है फूड आइटम्स को लोगों से। जैसे कि मान लीजिए किसानों ने कुछ फूड आइटम्स उपजाया है उसको गवर्नमेंट प्रोक्योर करेगी, तो उसे हम वो किस रेट पे प्रोक्योर करेगी, तो प्रोक्योरमेंट, अ, प्राइस पे करेगी। Which 5 year plan had highest growth rate in agriculture? तो ये है eighth 5 year plan, eighth 5 year plan. And which nodal agency is for procurement, distribution and storage of food grains? तो ये है food corporation of India, F C I. F C I क्या करती है, अ, एम एस पी वाले रेट पे, अ, खरीद लेती है किसानों से और डिस्ट्रीब्यूशन भी कराती है through the P D S system. P D S के आउटलेट्स हैं, आज तो टी पी डी एस आ गया, टा-, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। Where is Uttar Pradesh Agricultural Research Council located? So this is located in Lucknow. Lucknow में लोकेटेड है। <clears throat> The first World Food Award has, uh, been conferred to Professor M S Swaminathan, the agricultural scientist of India and the father of Green Revolution in India in 1987. पहला वर्ल्ड का फूड अवार्ड इन्हीं को दिया गया है, एम एस स्वामीनाथन साहब को। ग्रीन रिवोल्यूशन में he has played a very important role, that is why he is also father of Green Revolution, considered to be father of, ठीक है। <clears throat> एंड इन 1987 में इनको ये अवार्ड दिया गया था। What is nature of agricultural loans provided by Land Development Bank? तो ये लोन जो होता है लॉन्ग टर्म का लोन होता है, long term loan. In which crops case the green revolution was most successful in India? तो ये वीट के लिए मोस्ट सक्सेसफुल हुआ था, स्पेशली आपका, हम्म, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश और पंजाब वाले रीजन में it has got very successful ratio. What is approximate average crop intensity in India? So 139% जो है अप्रॉक्सीमेट जो है हमारी क्रॉप, uh, इंटेंसिटी है इंडिया की, 139%। Which year has, uh, been marked by Government of India to double the income of farmers? तो ये ईयर डिसाइड किया गया था ईयर 2022, ठीक है, 2022 तक इसको डबल कर देना था। Who publishes, uh, Handbook of Agriculture? Who publishes Handbook of Agriculture? तो इसका आंसर होगा ICAR, यानी कि Indian Council of Agricultural Research. <clears throat> Next है <clears throat> when was the Rainfed Area Development Program launched by Department of Agriculture and Cooperation, Government of India? तो ये किया गया था in the financial year 2011-12 में, in the financial year 2011-12. Next है, uh, population pressure, hidden unemployment and small size of land holdings are main reasons for low productivity of Indian agriculture. Population pressure, क्योंकि हमारे यहाँ क्या है, हमारी आबादी बहुत ज़्यादा है, we are the second largest in terms of Population, we rank second. And तो है ही पॉपुलेशन प्रेशर तो होगा ही, क्योंकि लैंड जो है वो लिमिटेड है हमारे पास, पॉपुलेशन ज़्यादा है। So population pressure, hidden unemployment. Hidden unemployment क्या होती है, जैसे कि मान लीजिए कि एग्रीकल्चर सेक्टर है, उसमें मान लीजिए एक लैंड है, इस लैंड में मात्र दो लेबर की ज़रूरत है मान लीजिए, और इसमें पांच लेबर लेबर काम कर रहे हैं, तो इसे हम हिडन अनएम्प्लॉयमेंट ही तो कहेंगे। लगेगा कि पांच लोग काम कर रहे हैं, पांच लोग एम्प्लॉयमेंट में हैं, लेकिन actually only two are required, so two is only employed. This is called remaining three are hidden unemployed. A small size of land holding भी एक वन ऑफ द रीजन है, because land size day by day it is decreasing, generation by generation, day by day it is decreasing. America का अगर देखेंगे तो अमेरिका में लैंड साइज काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बड़ा है। वहाँ पे लोग एग्रीकल्चर को इंडस्ट्री की तरह ट्रीट करते हैं, बट हमारे यहाँ वैसी बात नहीं है। हमारे यहाँ ओनली सबसिस्टेंस के लिए किया जाता है, जीविकोपार्जन के लिए। This are the main reasons for low productivity of Indian agriculture. Where is Central Food Technology Research Institute located? So this is located in Mysore, that is in Karnataka. Mysore, that is in Karnataka. <coughs> चलिए आगे बढ़ेंगे। National special national special agricultural produce scheme is mainly related to, this is related to exportable agricultural production, जिसे हम एक्सपोर्ट कर सके, दीज uh, ऐसे आइटम्स जिसे हम एक्सपोर्ट कर सके, that comes under the one one of the scheme of government, that is national special agricultural produce scheme. What percentage of cash crops contribute to the value of agricultural produce? तो ये 40% of the cash crop जो होता है, हमारा जो टोटल एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट होता है उसमें 40% is, uh, is in is in the form of cash crops, जैसे कि sugar cane is one of the good example, tea crops, tea plantation, these are the best examples, tea, coffee, sugar cane and etcetera. Where is Asia's first mega food park located? तो एशिया का पहला जो है मेगा फूड पार्क ये लोकेटेड है Getalsud, this is in Ranchi. Getalsud, this is in Ranchi. Major agricultural research institutes देख लेते हैं उनका लोकेशन कहाँ पे है। तो C I A R I, this is this stands for Central Island Agricultural Research Institute. अब ऑब्वियसली आइलैंड लगा है तो किसी आइलैंड जगह पे ही होगा। पोर्ट ब्लेयर इसका प्लेस है, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर। काजरी, काजरी को हम लोग central and central arid zone research institute बोलते हैं और ये जोधपुर में है। जोधपुर में काफ़ी एरिड एरिया है, मतलब ओवरऑल राजस्थान में, specially Jodhpur, Bikaner, Barmer, so on.
CARI. <coughs> CARI is a Central Avian Research Institute. This is in Izatnagar. This is in Izatnagar. CIFRI. CIFRI stands for Central Inland Fishery Research Institute. This is in Barrackpore, Kolkata. Barrackpore is a very important place in Kolkata, especially for Fishery Research Institute also. CIBA. CIBA uh, is Central Institute uh, Brackish Water Aquaculture. This is located in Chennai. CIRB. This stands for Central Institute for Research on Buffaloes. This is located in Hisar. Hisar is in Haryana. CIRG, Central Institute for Research on Goats. This is located in Makhdoom in Uttar Pradesh. Makhdoom in Uttar Pradesh. CIAE, this is uh, this stands for Central Institute of Agricultural Engineering. This is located in Bhopal. CIAH, this is uh, Central Institute for Arid Horticulture. This is located in Bikaner. CICR, CICR stands for Central Institute for Cotton Research. This is in uh, Nagpur. And CIFT, this stands for Central Institute of Fisheries Technology. This is in Cochin. Cochin. CIFA, CIFA stands for Central Institute of Freshwater Aquaculture. This is located in Bhubaneswar. CIRCOT, CIRCOT stands for Central Institute of Research on Cotton Technology. This is located in Mumbai. CISTH, this stands for Central Institute of Subtropical Horticulture. This is located in Lucknow. CITH, this stands for Central Institute of Temperate Horticulture. This is located in Srinagar. देखो नाम से भी समझ सकते हो, ट्रॉपिकल है तो ट्रॉपिकल रीजन में होगा, टेम्परेट है तो जैसे हमारा श्रीनगर टेम्परेट पार्ट में आता है तो वहाँ पे है। CIPHET, CIPHET stands for Central Institute for of Post Harvest Engineering and Technology. This is located in Ludhiana. C I C M F R I, this stands for Central Marine Fishery Research Institute. This is located in Kochi. C P C R I, this, uh, stands for Central Plantation Crops Research Institute. This is located in Kasargod, which is in Kerala. C P R I, this stands for Central Potato Research Institute. This is located in Simla. And, uh, the targeted agricultural growth rate, uh, in the first 5-year plan was 22.1%. पहला जो 5-year plan आया था 1951 से लेकर 55 तक वाला, इसमें जो टारगेटेड हमारा ग्रोथ रेट रखा था हमने 2.1% रखा था, but in fact it exceeded the target growth rate and the actual growth rate was 2.71%. <clears throat> कुछ और इंस्टीट्यूट्स हैं, इनका भी नाम देख लेते हैं। CRIJAF, this stands for Central Research Institute for Jute and Allied Fibers. This is in Barrackpore again, because we know that West Bengal is at top place in terms of, uh, jute production in India. CRIDA, CRIDA stands for Central Research Institute for, uh, Dry Land Agriculture. This is located in Hyderabad. NRRI, this stands for National Rice Research Institute. This is located in Cuttack. Cuttack is in Odisha. Okay.
राइस से related. And CSWRI, this stands for Central Sheep and Wool Research Institute, Aviknagar, ये अविकनगर राजस्थान में है। IISWC, this stands for Indian Institute of Soil and Water Conservation, this is located in Dehradun. CSSRI, this stands for Central Soil Salinity Research Institute, this is located in Karnal. Then comes to CTRI, this stands for Central Tobacco Research Institute, this is located in Rajahmundry. Rajahmundry. CTCRI, this stands for Central Tuber Crops Research Institute, this is located in Trivandrum, Kerala. RCER, this stands for Research Complex of Eastern Region, this is located in Patna. Next one is RCNEHR, this uh, stands for Research Complex for NEH Region, North Eastern Himalayan region की बात कर रही है. This is located in uh, Barapani, Meghalaya. Then CCARI, this is uh, Central Coastal Agricultural Research Institute, this is located in Ela, Ola, Goa, Old Goa, Goa में. IASRI, this stands for Indian Agricultural Statistics Research Institute, this is located in New Delhi. IGFRI, Indian uh, Grassland and Fodder Research Institute, this is in Jhansi, Uttar Pradesh. IIAB, this stands for Indian Institute of Agricultural Biotechnology, this is located in Ranchi. And IIHR, this stands for Indian Institute of Horticulture Research Institute, and this is located in Bengaluru. Again, IINRG, this stands for Indian Institute of National Resin and Gums, this is located in Ranchi, and so on. अब इतना नाम पढ़ना I don't think this is important. Just मैं स्क्रॉल करता हूँ, if you want to see them and remember them then एक बार पॉज करके देख लेना। I will show you the all, there are too much. <clears throat> देख सकते हैं आप N I A N P and so on. मैं एक बार स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूँ। This is, I think there is no explanation needed in this, so why to waste the time. Okay, तो ये आप देख लेना एक बार। Blue Revolution, Blue Revolution was launched in India under seventh five year plan. This is important. Blue Revolution is related to, uh, <clears throat> Blue Revolution is related to what? This is related to ocean products. जैसे कि हम, uh, फिशरीज वगैरह जो है ना हमारा, ये सब इसी में आता है। Ocean and ocean food products की बात करें तो ब्लू रिवोल्यूशन उसके लिए लाया गया था। This was in seventh five year plan. Now we have completed the agricultural part. Agriculture part हमने देख लिया। अब now we will move to industry part. Industry part of, uh, economics देखते हैं इसको। The production side of commercial activities, uh, is called industry. ठीक है, प्रोडक्शन साइड मतलब कि क्या होता है कि इंडस्ट्री में क्या होता है, there is something tangible, uh, produced, tangible produce किया जाता है। देयर इज समथिंग टेंजिबल जिसे आप टच कर सकते हैं, प्रोडक्ट होगा इसमें।
प्रोडक्ट होगा। एंड हम क्या करते हैं, we use raw material and उसे हम प्रोडक्शन करके फिनिश्ड गुड्स बनाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करके फिनिश्ड गुड्स बनाते हैं इन शॉर्ट। बट यहाँ पे क्या लिखा है, this is the production side of commercial activities is called industry and it is commercial activity that is concerned with the production, finishing and manufacturing of goods. तो वही बात है, सिंपल सा है। As the process of industrialization, uh, intensifies, the share of this sect-, uh, which sector of economy decreases? तो agriculture sector decrease होता है। देखिए, there are phases in economy. Economy में, uh, there are phases. How? सबसे पहले एक्चुअली ट्रांजिशन होता है। अगर आप बहुत बैकवर्ड इकोनॉमी, बैकवर्ड कह सकते हैं, बैकवर्ड ही कहना सही रहेगा, उचित रहेगा। बैकवर्ड economics में क्या economics वगैरह देखोगे, किसी जैसे एग्जांपल अफ्रीकन इकोनॉमी है, Latin American economy, one of the time हमारी भी इकोनॉमी हुआ करती थी। तो हमारा जो एक पीएमएफ बोलते हैं, प्राइम मूविंग फोर्स, किस इंड-, किस, किस सेक्टर को, तीनों सेक्टर में से किस सेक्टर को आप पीएमएफ बनाते हैं, that is prime moving force, वो डिसाइड करता है कि आपकी इकोनॉमी किस तरीके की है। तो जैसे कि <clears throat> जैसे कि फेजेस में हम देखेंगे कि तीन सेक्टर है हमारे यहाँ, मतलब economics में ओवरऑल एग्रीकल्चर सेक्टर है, इंडस्ट्री सेक्टर है और सर्विस सेक्टर है। ठीक है, ये तीनों सेक्टर में क्या होता है कि जब कोई कंट्री ग्रो करती है तो इनिशियली वो एग्रेरियन सोसाइटी होती है, फिर वो इंडस्ट्रीज़ की तरफ जाती है जहाँ पे वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो चुका होता है और <clears throat> most of the people are employed in this industry and most of the contribution to the GDP comes from this sector. But further transition जब होता है, जैसे कि अमेरिका, अमेरिका सर्विस सेक्टर वाली इकोनॉमी बन चुकी है टर्सरी सेक्टर पे। तो सर्विस सेक्टर में क्या होता है कि most of the people are employed in services and most of the contribution to GDP comes from service. तो ये फेजेज होते हैं। सो यहाँ पे क्या कहा गया है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन इंटेंसिफाई होता है, अगर, अगर इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलाइजेशन इंटेंसिफाई होता है, मतलब इंक्रीज हो रहा है, तो एग्रीकल्चर का जो है, अ, वैल्यू, इकोनॉमी, अ, इकोनॉमी या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो डिक्लाइन करेगा, <clears throat> उस सेक्टर की इकोनॉमी डिक्रीज करेगी। यही बात यहाँ पे हो रही है। Which sector is referred as knowledge based industry, तो इसे हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कहते हैं। आईटी सेक्टर को हम लोग नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है which eight industries have status of core industries in India. तो ये इंडस्ट्रीज कुछ इस प्रकार हैं, refinery products, power, these are why they are called core because without them uh, growth is not possible. Industry sector do not exist without them. That is why their, their importance is very high. So they are called eight industries and they are called core, uh, industries of India. So they are number one refinery products, number two power, power मतलब electricity power, uh, finished steel very important, And next one is coal. Without coal, uh, production level will be decreased. Crude oil is fifth one, natural gas is sixth, cement is seventh and fertilizer is eighth. These are the core industries, core industry of, uh, any, uh, in, uh, industry sector, any country की बात करता हूँ। What contributes most to the index of 8 core industries? So petroleum and refinery product, ये वाला जो है oil, natural gas, crude oil, ठीक है, ये जो है फर्टिलाइजर, इनफैक्ट इसमें भी फर्टिलाइजर भी आ जाएगा। So they are, they are called petroleum refinery products. तो ये <clears throat> जो 8 में भी जो ये सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं वो यही है। India's first industry policy was announced on April 6, nineteen eighty, uh, 1948 by then Minister of Industry and Commerce. उस समय कौन थे? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। इनका फोकस था इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर। ये बोलते थे मॉडर्न इंडिया में स्कूल्स की ज़रूरत नहीं है, स्कूल्स से ज़्यादा मैं तवज्जो देता हूँ इंडस्ट्री को, ये ऐसा बोलते थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी साहब। Industrial, uh, and Financial Re-, Reconstruction Board, that is BIFR, is related to, this is related to reconstruction and financing of sick units, which is, uh, the most important small scale industry in India. So ये है handloom industry. So handloom industry is most, uh, important small scale, scale industry in India. <clears throat> Next देखते हैं। <clears throat> On which capital is the dividend declared by company? So ये capital का नाम है subscribed capital. Subscribed capital पे dividend जो है declare करती है कंपनियां। What does, uh, privatization mean? Privatization is a process wherein a transfer of ownership and management to the private sector is being done. तो होता क्या है, जैसे कि आपने देखा होगा पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं, अंडरटेकिंग्स हैं, तो इनमें क्या होता है, जैसे एक अच्छा एग्जाम्पल कोई भी ले लो, सपोज, uh, एक हमारी पब्लिक, अ, एयर इंडिया कंपनी थी, एयर इंडिया कंपनी थी जो कि एक पब्लिक सेक्टर की कंपनी थी एविएशन से रिलेटेड। अब इसको क्या किया गया, बेच दिया गया। दिस इज कॉल्ड प्राइवेटाइजेशन, जहाँ पे ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप और मैनेजमेंट सब दे दिया गया प्राइवेट सेक्टर को। किसको दिया गया? टाटा को दिया गया, टाटा ग्रुप को दिया गया, ठीक है। तो this is called privatisation. Government अपना स्टेक बेच देती है, मैनेजमेंट भी अपना छोड़ देती है, बोले आप ही लो, सब कुछ संभालो। The objective of mega food parks scheme in India is to improve the infrastructure facilities, uh, for food production processing industry. Mega food parks क्या होते हैं कि बहुत बड़े एरिया में यू नो तमाम तरीके की एक्टिविटी की जाती है ताकि, uh, फूड, uh, आइटम्स से, फूड जैसे ग्रेन्स वगैरह से, वैसी चीज़ें जो वेस्ट हो सकती है प्रोसेस करके ऐसा फूड बनाया जाए तो लंबे समय तक उसको कंजर्व भी कर सकते हैं, उसकी वैल्यू एडिशन हो जाती है, उसको बेच भी सकते हैं महंगे दामों में। तो that is why mega food park scheme is important, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी देती है फॉर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के लिए।
What is the major objective of National Investment Fund NIF which was set up in year 2005? So इसका major जो objective है that is investment in social sector projects. 75% of annual income of NIF used for education, health and employment. तो इसके लिए ये इंपॉर्टेंट है। In which year Bharat Sanchar Nigam Limited BSNL was established? So this was established in the year 2000. 2000. What is the logo of Make in India program? तो ये लोगो है Silhouette of Lion. Silhouette of Lion. It stressed on manufacturing sector. Silhouette of Lion. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। What are famous places for paper manufacturing industry? Famous places are Yamuna Nagar, that is in Haryana, Ballarpur, that is in Maharashtra, and Kamalapuram, that is in Telangana. Kamalapuram, that is in Telangana. The Organization for Economic Cooperation and Development, that is OECD, uh, base erosion and profit shifting is banned the tax evasion by multinationals. So एक ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशन OECD जिसमें बहुत अमीर कंट्रियां हैं, बहुत रिच कंट्रियां हैं, जैसे कि यूएसए इसका पार्ट है एंड सो ऑन, मतलब अमीर कंट्रियों का ये ऑर्गेनाइजेशन है। एंड इसका जो है, uh, base erosion and profit shifting is to ban the tax evasion. Tax evasion कई सारे मल्टीनेशनल्स जो हैं वो कर रहे थे OECD में, तो इसने ये, uh, बेस इरोजन और प्रॉफिट शिफ्टिंग वाला जो है कॉन्सेप्ट लाया और इसको रोका है। Which committee recommended to reserve items for small scale sector in industry? Answer होगा Abid Hussain committee. Abid Hussain committee. Which is the most productive state of mill made cloth textile in India? So this is Andhra Pradesh. Andhra Pradesh is most productive state in terms of mill made cloth textile in India. What is the purpose of Pradhan Mantri Mudra Yojana? Mudra stands for micro, micro unit development refinancing agency. ठीक है, मुद्रा में तीन स्कीम्स है जिसमें जिसको कहते हैं तरुण, सीसू और एक और आप कमेंट करके बता देना। ठीक है, so, uh, so basically, uh, the purpose is to bringing the small entrepreneurs into formal financial system. इसमें लोन का प्रावधान किया गया है। ठीक है, स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स को फॉर्मल फाइनेंशियल सिस्टम में लाने के लिए ये जब आया था तो 20,000 करोड़ रुपए का इसका आउटले था। ठीक है, नेक्स्ट है महारत्न कंपनियां आज के डेट में टोटल 11 हो चुकी हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। Bharat heavy electricals limited BHEL number 1, number 2 is Coal India Limited, that is also a Maharatna company. GAIL Gas Authority of India Limited, IOCL Indian Oil Corporation of India, Indian Oil Corporation Limited, sorry, Then next is National Thermal Power Corporation Limited NTPC, Oil and Natural Gas Corporation Limited ONGC, and Steel Authority of India Limited SAIL, Bharat Petroleum Corporation Limited BPCL, Hindustan Petroleum Corporation Limited HPCL, Power Grid Corporation of India PGCIL, Power Finance Corporation of India. This is the latest one, PFCIL. This is the latest uh, being included in Maharatna company list. So iron and steel plants देख लेते कौन सा कहाँ पे है, सो और उनके इस्टेब्लिशमेंट ईयर देख लेंगे। तो Kulti is in West Bengal, this is pre independent, independence के समय की जो कुछ आयरन एंड स्टील फैक्ट्री लगी थी, प्लांट लगे थे, कुल्ती में लगा था पहला 1870 में, साक्ष-, सकची में लगा था झारखंड में 1907 में, हीरापुर वेस्ट बंगाल में 1918 में, भद्रावती कर्नाटका में 1923 में और बर्नपुर वेस्ट बंगाल में 1918 में। पोस्ट इंडिपेंडेंस 1947 के बाद राउरकेला उड़ीसा में लगा 1955 में, भिलाई छत्तीसगढ़ में लगा 1955 में, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में लगा 1959 में और बोकारो झारखंड में लगा 1964 में। और ये सब अभी भी वर्किंग हैं। What is the purpose of setting up an entrepreneur helpline? Help तो किस लिए सेल्फ सेटअप किया जाएगा? सिंपल है, easy financial support for setting up a micro business के लिए ये किया जाता है। ठीक है, easy to provide the easy financial support for setting up a micro business. What uh, was the basis of licensing system for industry in India? So this was Industry Act 1951. Industry Act 1951. Uh, when was the Maharatna scheme launched by the government of India? So this was launched in December 2009. December 2009. Which is the largest organized and comprehensive industry in India? So ये है textile industry. Textile industry is the right answer. Which city is referred as Silicon Valley in India? So Bengaluru city, that is IT hub of India, is considered to be the Silicon Valley of India. Why was National Renewable Fund set up? So this was set up for the resettlement of displaced workers after modernization of industries. होता क्या है, कई बार मॉडर्नाइजेशन डेंजरस हो जाता है ऐसी कंट्रियों के लिए जहाँ पे वर्कफोर्स बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर मान लीजिए आप मॉडर्नाइज कर दिया अपने इंडस्ट्री को, तो एक तो स्किल उसके लिए जो चाहिए वो लोगों में नहीं मिलेगा, या तो स्किल डेवलपमेंट करो। दूसरा चीज़ ये है कि अगर मॉडर्नाइजेशन ही कर दिया तो मशीन जो है ना, कई सारे लोगों का काम छीन लेती है, मशीनरी जो होती है वो कई सारे लोगों का काम छीन लेती है, तो इससे लिए भी दिक्कत होती है और उन वैसे वर्कर डिस्प्लेस हो जाते हैं, उनके लिए ये नेशनल रिन्यूएबल फंड सेटअप किया गया। The new economic policy of liberalisation, privatisation and globalisation, this is in short called LPG, liquefied petroleum gas. जी नहीं, LPG stands for liberalisation, privatisation and globalisation. This was announced by the which government in which year? तो 1991 में नरसिम्हा राव गवर्नमेंट ने, और उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, ये दोनों इसके आर्किटेक्चर थे जो हमारा इकोनॉमिक रिफॉर्म स्टार्ट हुआ था क्योंकि हमारे जो है ना, हमारा जो <clears throat> फॉरेन एक्सचेंज था वो इतना गिर गया था कि पंद्रह दिन के लिए ही मात्र बचा था। तो हमारा क्राइसिस हो चुका था हमारी कंट्री में, इकोनॉमिक क्राइसिस, और उससे बचने के लिए we, uh, we asked help from IMF and in extended, uh, economic, uh, क्या बोलते हैं, ई ई टी बोलते हैं, कुछ एक फैसिलिटी है, ई ई एफ ऐसे कुछ बोलते हैं, हेल्प करता है आईएमएफ। उसके तहत आईएमएफ ने हेल्प किया था भारत को। उसमें उसने बोला कि ठीक है मैं तो हेल्प कर दूंगा, पैसा दे दूंगा, बट आपको इन टर्न आपको ये सिचुएशन दोबारा ना अराइज हो, इसके लिए आपको लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन करना पड़ेगा। ठीक है, आप ऐसा नहीं कर सकते कि बंद करके रखो इकोनॉमी को और मैं हेल्प भी कर दूं। So when was micro small and medium development M S M D A, that is an act passed, this was passed in 2006। अब देखिए इस एक्ट के द्वारा हमने, अ, एमएसएमई सेक्टर में डिसाइड किया कि कौन से कितना मैन्युफैक्चर इन्वेस्टमेंट होगा, कितना टर्नओवर होगा, तो क्या उस, अ, पार्टिकुलर कंपनी को किस, अ, उसमें रखा जाएगा एंटरप्राइज में। तो माइक्रो एंटरप्राइज ऐसा एंटरप्राइज होता है जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग, अ, जो है, अ, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस दोनों मिला के कहा जाए तो अगर इन्वेस्टमेंट एक करोड़ का है तो माइक्रो फाइनेंस, माइक्रो एंटरप्राइज में आएगा और टर्नओवर पाँच करोड़ का ही है तभी वो माइक्रो फाइ-, अ, उसमें आएगा एंटरप्राइज में। स्मॉल एंटरप्राइज में आएगा जब इन्वेस्टमेंट दस करोड़ हो और टर्नओवर पचास करोड़ से ज़्यादा ना हो। मीडियम में आएगा जब पचास करोड़ उसका इन्वेस्टमेंट हो और टर्नओवर दो ढाई सौ करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। So which country was the first to make made law related to corporate social responsibility in India? So ये है इंडिया ही है, सॉरी which country पूछा है ना। India is the first country to made law related to corporate social responsibility. C S R क्या होता है थोड़ा समझ लो। अब मान लो कोई कंपनी है भारत में, रिलायंस कंपनी है, ये क्या कर रही है, ये यहाँ से खूब पैसा कमा रही है, भारत से, भारत से ही कमा रही है, कोई डाउट नहीं है। रिलायंस यहाँ से पैसा कमा रही है तो कुछ तो इसकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, मतलब यही के लोगों से पैसा कमाओ और कुछ भी यहाँ के लोगों को ना दो, ऐसा नहीं हो सकता ना। तो कुछ सी एस आर है जिसे हम कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। जो कंपनियाँ हमारे यहाँ बहुत पैसा कमा रही है, कोई कंपनी कमा रही है, जितना कमा रही है उसका कुछ हिस्सा जो है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर पे उसे देना पड़ता है। और ये बनाया गया था लॉ के द्वारा, भारत के द्वारा पहली बार दुनिया में। The annual survey of industry is done by National Sample Survey Organisation N S S O. अभी ये एन एस ओ हो चुका है, अभी ये एन एस ओ हो चुका है, एन एस एस ओ नहीं है। तो खैर, which sector in India provides maximum employment after agriculture sector? तो ये है टेक्सटाइल इंडस्ट्री। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा एक कुछ इंडस्ट्रियाँ होती हैं जो जिसे हम कहते हैं लेबर इंटेंसिव Labour intensive industries. ऐसे में जो है ना, ऐसे में क्या है कि उसका आउटपुट भले चाहे कुछ भी हो, जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कुछ भी हो, लेकिन उनका जो मेन जो वो रहता है ना, उनका खास बात ये रहता है कि लेबर बहुत ज़्यादा उसमें एम्प्लॉय होते हैं, and one of which is textile industry. So textile industry is the maximum employment after agriculture sector हमारे यहाँ है, which is the largest industry in UP in terms of employment. तो यहाँ पे है हैंडलूम इंडस्ट्री। यूपी में हैंडलूम इंडस्ट्री मतलब जो हाथ से कढ़ाई बुनाई सिलाई जो करते हैं ना, हैंडलूम इंडस्ट्री कहते हैं। कोई भी आइटम आप हाथ से बना लो, दैट इज़ हैंडलूम इंडस्ट्री। तो ये सबसे ज़्यादा जो है ये उत्तर प्रदेश में है एम्प्लॉयमेंट के टर्म्स में, सबसे ज़्यादा लोग यहीं पे जो है लगे पड़े हैं इन सब चीज़ों में। Why is it necessary to encourage small scale and cottage industry in India? Because इससे हमारा क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेगा। स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्री जो है ना, एम्प्लॉयमेंट की मतलब हब होती हैं। और इनफैक्ट गांधी जी का भी यही विजन था, गांधी जी का भी यही विजन था कि भैया अगर आपको तरक्की करनी है तो आपको स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ पे फोकस करना पड़ेगा। उनका भी यही विजन था। Central Statistical Organisation C S O has changed the base year of industrial performance index from year 2004-5 to which year, तो ये कर दिया गया है 2011-12 बेस ईयर चेंज करके। Under whose chairmanship the law committee on competition policy was formed in 1999, तो ये किया गया था एस बी एस राघवन के चेयरमैनशिप में, एस बी एस राघवन के चेयरमैनशिप में। In which year was the liberal industrial policy adopted, तो ये वही इकोनॉमिक रिफॉर्म 1991 में स्टार्ट हुआ था और हमने लिबरल पॉलिसी अपना ली थी। How often is the index of industrial production calculated, तो ये ऑन ए मंथली बेसिस ये कैलकुलेट किया जाता है, मंथली बेसिस पे इसको कैलकुलेट किया जाता है। What are the industries called that use local raw material? So they are called cottage industry. Local raw material मतलब मान लीजिए कि मेरा गांव है, वहाँ का ही रॉ मटेरियल मैंने उठाया और वहाँ से मैंने इंडस्ट्री में बनाना कुछ प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया, तो मेरी इंडस्ट्री जो होगी कॉटेज इंडस्ट्री हो जाएगी। Uh, who has been given the name as father of the information revolution? Answer होगा Arthur S Clarke. Arthur S Clarke. What is Meera Seth committee related to? This is related to handloom development. Handloom development. Who was the chairman of National Commission for Unorganized Sector Industry? तो इसके थे, इसके चेयरमैन हैं, रहे हैं Arjun Sen Gupta, doctor Arjun Sen Gupta. What is Satyam committee related to? This is related to textile policy. The state finance uh, corporation in India has mainly assisted in the development of what? So this is mainly assisted in development of medium and small scale industries of states.
नेक्स्ट है who is responsible for development of tourism and hotel industry in India. तो ये आईटीडीसी एक बॉडी कॉरपोरेशन है, कोऑपरेशन कॉरपोरेशन, ये इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन बोलते हैं इसको। ये क्या करती है, टूरिज्म को, होटल इंडस्ट्री को डेवलप करने का उसके लिए काम करती है। और इसके संबित पात्रा को आई थिंक अभी इनका चेयरमैन बनाया गया था। Nayak committee is related to, this is related to small industry, small industry. Which industry is considered to be the most fundamental industry for development of modern civilization? तो ये है iron steel industry, fundamental industry है for development of modern civilization. Because, uh, देखते हो ना आप, सड़कें कहाँ स्टील की ज़रूरत नहीं है, आप घर बनाते हो उसमें भी स्टील की ज़रूरत है, स्टील का ही तो सरिया लेके आते हो, आयरन स्टील का, है ना। और कुछ भी बना लो भैया, आपको स्टील आयरन तो चाहिए ही चाहिए, बेसिक चीज़ है, ठीक है। चाहे आप जो भी चीज़ आप अपने अगल बगल में देखो, घरों में देखो, कुछ भी दिख रहा है वहाँ पे स्टील की ज़रूरत पड़ेगी, लगभग पड़ती है हर जगह पे, एक्सेप्ट सड़क वड़क। <laughs> सड़क में, सड़क में भी जब, जब फ्लाई ओवर बनाते हैं तब वहाँ पे स्टील की ज़रूरत पड़ जाती है। तो this is fundamental industry for the development of modern civilization. Which committee recommended to free sugar from control? तो ये है S Rangarajan committee, S Rangarajan committee. From which financial year disinvestment started in public enterprises? ये था 1991-1992, अ, वही इकोनॉमिक रिफॉर्म के बाद ये शुरू हो गया था। When and where was the first modern paper mill of country setup? तो ये किया गया था Serampore, which is in West Bengal, that is in 1832, Serampore, बहुत पुराना। Which country is largest sponge iron producer in the world? तो ये है India, sponge iron largest producer. The first cooperatively owned fertilizer factory in India was established in 1951 at Sindri, that is in Bihar. Sindri, that is in Bihar. अब हम देखेंगे मार्केट, मार्केट देखेंगे अब हम। So let's begin with the market. The topic name is market. पहला इसमें पॉइंट है who introduce the market rule. Market rule को, uh, इंट्रोड्यूस किया था जेबीसी ने, जेबीसी। अब देखिए मार्केट में क्या होता है, माइक्रो और मैक्रो economics होती है। तो पहले हम समझते हैं माइक्रो economics क्या होती है। सो बेसिकली माइक्रो economics में क्या होता है, आप बिल्कुल माइक्रो लेवल पे जाते हैं, आप कंज्यूमर्स के डिमांड और उनके, अ, अ, डिमांड्स को समझने की और उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं। सो कंज्यूमर्स का जो कंजम्पशन लेवल है आप समझते हैं, उसमें डिमांड ऑफ कंजम्पशन लेवल में क्या होता है, demand of goods and services by utility maximising individuals, ये आप समझने की कोशिश करते हैं थ्रू द मार्केट मैकेनिज्म। आप यहाँ पे फिर फर्म्स की भी आप उनके प्रोडक्शन के लेवल को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या प्रोडक्शन कर रहे हैं, बिकॉज अल्टीमेटली जो प्रोडक्शन होगा वही तो कंज्यूमर उसको कंज्यूम करेगा। सो, ये फर्म्स का जो है प्रोडक्शन आएगा मार्केट में और मार्केट से कंज्यूमर पहुंचेगा मार्केट में और वहाँ से फर्म जो सप्लाई जो है गुड्स वगैरह की वहाँ से उठाएगा और उसे अपना नीड पूरा करेगा। और इस थ्रू इस प्रोसेस में प्रॉफिट होगा फर्म्स का। और ये प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जो है किसी भी फर्म का प्राइम मोटो होता है। So this is what this all studies are terms under micro economics. The market links which, uh, which economic agents. So market किस इकोनॉमिक एजेंट्स को लिंक करता है, तो ये कंज्यूमर को प्रोड्यूसर से और प्रोड्यूसर्स और owners of the factors of production से ये कहीं ना कहीं लिंक करने की कोशिश करता है, जैसा कि हमने डायग्राम में भी देखा था। हमने डायग्राम में क्या देखा था, हमने डायग्राम में देखा था कि बीच में मार्केट है, ये लिंक कर रहा है किसको, फर्म को। फर्म का प्रोडक्शन मार्केट में आ रहा है और वही प्रोडक्ट को जो उठा के कंज्यूमर, कंज्यूमर जो है कंज्यूम करता है, तो ये लिंक करता है मार्केट लिंक। मार्केट लिंक जो है लिंक करता है कंज्यूमर और प्रोडक्शन को, ठीक है, और ऑनर ऑफ, अ, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं उनको। In terms of economics, the splen-, uh, spending of money on consumption of, uh, for certain kind of investment is termed as expenditure. Expenditure. What exactly is meant by the law of demand? तो लॉ ऑफ डिमांड क्या है? देखिए, आपके पास पैसा आया, आपके पास पैसा आया, ठीक है, तो आपने क्या किया, आपने मान लीजिए कि पहले लोगों के पास पैसा इतना नहीं था कि एक मारुति की कार खरीद सके, लेट्स से एग्जाम्पल के तौर पे, इन जनरल लोगों के पास पैसा कम था। अब क्या हुआ, किसी भी थ्रू से, किसी भी प्रोसेस से लोगों के पास पैसा आ गया, तो मारुति वो सब खरीदना चाहेंगे, तो मारुति का क्या होगा, डिमांड इंक्रीज हो रहा है, डिमांड इंक्रीज होगा तो प्राइसेस भी इंक्रीज होंगे। तो यही है law of demand. So higher is the price, lower will be the demand of goods, ठीक है। अगर बिना, देखिए, बिना लोगों में पैसा आए हुए मारुति अगर प्राइस ज़्यादा कर दे तो क्या होगा, प्राइस ज़्यादा हो गया तो डिमांड कम हो जाएगा, लोगों के पास पैसा ही नहीं है भाई। लेकिन यही मारुति क्या करे, अफोर्डेबल बना दे, अफोर्डेबल बना दे, एक लाख में बेचने लग जाए कार, तो प्राइस लोअर हो गया, डिमांड बढ़ जाएगा, लोग खूब खरीदेंगे। तो ये साइकिल है, this is a law of demand. What can be inferred from the law of supply? So higher the price, higher will be the supply of goods, ठीक है, जितना प्राइस ज़्यादा होगा, अब कंज्यूमर, अ, प्रोडक्शन के लेवल से समझिए, आपको समझ में आ जाएगा कि अगर देखिए मारुति जो है इसका सप्लाई जो है कब ज़्यादा होगा, जब लोग इसे महंगे दाम पे भी खरीद लें तो मारुति काफ़ी इनकरेज होगी, भैया और प्रोडक्शन बढ़ाओ, और प्रोडक्शन बढ़ाओ, महंगे दाम पे भी बिक रहा है। So higher the price will be the supply, higher the price higher will be the, यहाँ पे कॉमा आना चाहिए, higher will be the supply of good. What are conditions for free market? What are the conditions of free market? So the perfect competition and absence of government regulation is the compulsory competition for perfect market. ठीक है, फ्री मार्केट में क्या होता है, लेजिस फेयर होता है। लेजिस फेयर मतलब कि प्राइवेट ओनरशिप। तो होता क्या है, परफेक्ट कंपटीशन, इसका मतलब ये है कि मारुति कार है, इसका कंपटीटर कोई है ही नहीं, मारुति की जगह दूसरी भी कारें आनी चाहिए ना, तभी तो कंपटीशन बढ़ेगा, तभी तो लोगों को फ़ायदा होगा फ्री मार्केट में। और गवर्नमेंट का रेगुलेशन ज़्यादा नहीं होना चाहिए, गवर्नमेंट का रेगुलेशन अच्छा नहीं होता है, वो रेगुलेट करने लगेगी तो अपने हिसाब से सब कुछ मोल्ड कर देगी। तो ऑप्शंस होना चाहिए गवर्नमेंट का रेगुलेशन का।
What is meant by price equilibrium? So price equilibri-, uh, equilibrium is when the quantity of supplied goods is equal to the quantity of supplied demanded goods sup-, demanded. मतलब उतनी डिमांड है जितनी सप्लाई है, जितनी सप्लाई है उतनी ही डिमांड है, दैट इज प्राइस इक्विलिब्रियम। ठीक है, बराबर दोनों। What is meant by marginal utility? So marginal utility is that extra satisfaction one gets from each additional unit consumption of goods and services, that is called marginal utility. Next है एक्सपेंडिचर कैसे होता है, आप देख लीजिए किस, कितने प्रकार के, के एक्सपेंडिचर हो सकते हैं। तो एक तो मार्केट में एक्सपेंडिचर होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जहाँ पे this is the form of expenditure does not result in the creation of capital assets. Revenue expenditure ऐसा हो सकता है कि सैलरी आपने दे दी, ठीक है, मतलब इससे आप कोई कैपिटल एसेट नहीं क्रिएट कर रहे हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होगा, आप फंड को यूज कर रहे हैं बाय इंडिविजुअल एज इन्वेस्टमेंट और by organisation to acquire, upgrade and maintain physical assets, इसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहेंगे। मान लीजिए मेरे पास, मैं एक कंपनी हूँ, मेरे पास कुछ लैंड चाहिए अपने क्या कंपनी को ग्रो करने के लिए, उसको फर्दर वहाँ पे भी प्लांट बिठाने के लिए, तो मैं इसमें जो पैसा लगाऊंगा इस लैंड को खरीदने में, वो मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। फिजिकल एसेट मैंने मेंटेन या फिर अपग्रेड किया है यहाँ पे। ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या हो जाएगा, expenses incurred in daily business like rent, inventory cost वगैरह, ये सब ऑपरेटिंग, ऑपरेशन में जो कॉस्ट लगे, एक कंपनी है उसको ऑपरेट करने के लिए कुछ खर्चे तो आएंगे। लाइक मैंने मान लीजिए मेरे खुद के लैंड पे मैंने सेटअप नहीं किया तो मैं रेंट पे लूँगा अपनी कंपनी बैठाने के लिए लैंड, तो रेंट पे करूँगा वहाँ पे। इन्वेंट्री मेंटेन करने के लिए भी कुछ कॉस्ट लगता है, वो सब ऑपरेटिंग कॉस्ट में आ जाता है। What are the factors for demand? So factors for demand क्या क्या हैं, ये हैं this, uh, consumers need और desire and willingness to pay a price for a good और services, that is factor for demand. जब तक कंज्यूमर चाहेगा नहीं नहीं, आज मतलब इंडिया की बात करें स्पेसिफिकली, थोड़ा डीप जाकर बताता हूँ, तो इंडिया में क्या है, वैल्यू बायर ज़्यादा है, वैल्यू बायर या फिर वैल्यू कंज्यूमर कह सकते हो, मतलब कि वो कम पैसे में मैक्सिमम यूटिलिटी वाली चीज़ खरीदना चाहते हैं, मैक्सिमम यूटिलिटी कम पैसा दे के मिल जाए। सो कंज्यूमर नीड्स और desire and willingness to pay a price for good और service, that is called factor for demand. तो हमारे यहाँ वैसी चीज़ें डिमांड में आएंगी जो वैल्यू प्रोडक्ट्स हों, ठीक है, क्योंकि हम अमेरिकन मार्केट तो है नहीं, हमारे पास इतना पैसा है नहीं, हम कम पैसे में ज़्यादा चीज़ें चाहते हैं। What is, uh, peculiarity of free market economy? So this is consumer sovereignty. Free market में कंज्यूमर की सोवरेनिटी होती है, जहाँ पे वो जाता है मार्केट में वहाँ पे उसको ऑप्शंस मिलते हैं। मान लीजिए कार खरीदना है उसको, तो खाली मारुति पे ही डिपेंडेंट नहीं है, उसके पास और भी ऑप्शन है। मारुति के अलावा वो हो सकता है कि, उम, रेनो की गाड़ी देख ले, रेन-, रेनो की, सेवले की गाड़ी देख ले, महिंद्रा की गाड़ी देख ले, उसके पास ऑप्शन होना चाहिए, सोवरेनिटी होनी चाहिए मा-, कंज्यूमर की, ठीक है, जो चाहे वो खरीदे। The change in the total cost that arises when the quantity produced in is incremented, the cost of product producing additional quantity is called, this is called marginal cost. Marginal cost. What are the firms, what are the firms called that m- make payment to outsiders for their goods and services? They are called explicit cost. They are called explicit call cost. Who is uh, the price holder in full competition? Answer होगा firm. Firm को ही कंपनी भी कहते हैं। What is market with large number of big firm called? ऐसे मार्केट को हम कहते हैं oligopoly. Large number of big firms हो जाएंगे ना तो उसे हम कहेंगे oligopoly. Who was the proponent of dynamic theory of profit? Answer होगा J B Clark. J B Clark. What exactly is meant by elasticity in terms of economics? So this is the degree to which demand and supply reacts to change in price. What is meaning of opportunity cost in terms of economics? So this is the cost, the benefits an individual or an investor misses out when he chooses an alternative over the other. Opportunity cost कहते हैं जब एक इंडिविजुअल है या फिर कोई इन्वेस्टर है उसको कुछ मिस हो जाए उसकी बेनिफिट्स, जब वो एक के बदले दूसरा ऑप्शन चूज करे, कोई प्रोडक्ट चूज करे, तो उसे हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहते हैं। जो मिस हुआ हुआ पार्ट रहता है उसे हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कह देते हैं। What are regarded as exceptions to the law of demand? So luxury goods, Giffen goods, con- conspicuous necessities, these are called the exceptions of law of demand. ठीक है, बिकॉज यहाँ पे लोग थोड़ा लॉ ऑफ डिमांड से बियॉन्ड होकर खरीदते हैं लग्जरी गुड्स, जैसे किसी को मज़ा ही लेना है तो भैया वो लॉ ऑफ डिमांड से ऊपर हो जाएगा, वहाँ पे पैसा नहीं देखा जाता है। What are exceptions to the law of supply? So agricultural goods, देखिए एग्रीकल्चर गुड्स की सप्लाई हो चाहे ना हो, आपको तो खरीदना ही है, खाने पीने की चीज़ें, जीविकोपार्जन के लिए है ये, हम बिना खाए इसके रह नहीं सकते हो। Perishable goods, rare goods and future expectations, these are beyond the exceptions of, they are the, they are the exceptions to law of supply. What are the factors affecting price determination? So they are, uh, product cost, utility and demand, extent, uh, of competition in market, marketing methods and government regulations. What are factors affecting, uh, supply determinants of goods and services? So they are cost of production, taxation policy and goals or objectives of company. The loss of value of fixed assets when not in use is known as, this is known as depreciation. होता क्या है कि कुछ चीज़ें रखे रखे ख़राब हो जाती हैं, डिप्रिशिएट करती हैं। मान लो आप घर ही बना लिए, अब घर में अगर आप आज बनाए हो तो उसकी कुछ वैल्यू होगी, दस साल बाद देखोगे तो वो डिप्रिशिएट हो जाएगी, मतलब घर की कंडीशन ख़राब हो जाएगी। डिप्रिशिएशन हर चीज़ में होता है। So that is the loss of value of fix asset when not in use is known as depreciation. Machinery के साथ भी यही होता है। आप मशीनरी नई खरीद के रख लो बट उसको यूज ना करो, लेकिन आज से दस साल बाद उसको बेचने जाओगे तो क्या सेम प्राइस मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिला? क्योंकि डिप्रिशिएट कर गई उसकी वैल्यू, यूज भी नहीं किया आपने। ठीक है। Price equilibrium is the point where demand and supply curve meet. दोनों बराबर होते हैं, डिमांड भी बराबर होता है, सप्लाई भी, जितनी डिमांड उतनी सप्लाई। यहाँ पे जो कर्व है वो मीट कर जाता है एक दूसरे को, इसे प्राइस इक्विलिब्रियम कहते हैं। अब हम देखेंगे factors of production. Factors of production से मेरा मतलब है कि कोई चीज़ प्रोड्यूस करना है, उसमें क्या-क्या चाहिए आपको, क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले चाहिए आपको लैंड, फिर लेबर और फिर चाहिए कैपिटल। ये तीन चीज़ मस्ट हैं प्रोडक्शन के लिए। लैंड क्यों चाहिए भैया? लैंड इसलिए चाहिए कि कंपनी कहाँ सेट करोगे, एग्रीकल्चरल लैंड में भी कर सकते हो, कॉमर्शियल लैंड, एक कैटेगरीज है, अदर लैंड रिसोर्सेज आपको चाहिए चाहिए कोई भी कंपनी बिठाने के लिए। लेबर तो चाहिए भैया, प्रोडक्शन करना है तो लेबर कैसे, बिना लेबर के कर लोगे क्या? आप जाके कंपनी लगाओगे, आप काम करोगे? फिजिकल प्रोड्यूस प्रोडक्ट बनाना है, अनस्किल्ड लेबर भी हो सकते हैं आपके पास, सेमी स्किल्ड लेबर हो सकते हैं और स्किल्ड लेबर भी चाहिए। ठीक है, कैटेगरी वाइज अगर कहीं पे मशीन ऑपरेट करना है तो थोड़ा स्किल्ड लेबर चाहिए, कहीं पे आपको बिल्कुल ईंटा ढोआना है <laughs> तो ठीक है, अनस्किल्ड भी चलेगा। तो मतलब हर लेबर के लिए अलग-अलग काम है। कैपिटल, कैपिटल में आपके पास फिजिकल कैपिटल होना चाहिए, ह्यूमन कैपिटल। ह्यूमन कैपिटल क्या है भैया? ह्यूमन कैपिटल है आपके जो लोगों का नॉलेज है, आपके जो लोगों का नॉलेज है दैट इज ह्यूमन कैपिटल। आपके लोगों की जो एक्सपर्टीज है, ठीक है, एक्सपर्टीज है एंटरप्रेन्योर्स की, वो भी आपका ह्यूमन कैपिटल है। फिजिकल कैपिटल में तो पता ही है आपको, फिजिकल कैपिटल में दो तरीके के कैपिटल होती है, fixed capital, working capital. Fixed capital में आपका मशीन्स, टूल्स, बिल्डिंग्स ये सब आ जाएंगी, फिक्स कैपिटल होगी। फिर मशीन को कहाँ से कहाँ हिला दोगे भाई, मशीन तो एक जगह सेट कर दो, वो सेट हो गया। टूल्स तो चाहिए चाहिए, फिक्स कैपिटल है। बिल्डिंग चाहिए आपके लिए प्रोडक्शन करने के लिए। वर्किंग कैपिटल में आता है investment, that is raw material चाहिए आपके लिए, मनी इन हैंड होना चाहिए, डिस्पोजेबल इनकम, वर्किंग कैपिटल। देखो फिक्स्ड कैपिटल तो चाहिए चाहिए, लेकिन वर्क करने के लिए जो कैपिटल, उस फिक्स्ड कैपिटल से आप फर्दर प्रोड्यूस करना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास वर्किंग कैपिटल यानी कि रॉ मटेरियल होना चाहिए, आपके पास पैसा होना चाहिए हाथ में, ताकि जो लोग काम कर रहे हैं उनको पैसा पे कर सको, डिस्पोजेबल इनकम जो कहते हैं। So these are the factors of production. ठीक है, बात I hope this is very clear. अब देखते हैं लफर, लफर, uh, जो कर्व होता है that indicates the relationship between which factors. तो ये रिलेशनशिप दिखाता है between the tax rates and tax revenue amount collected by the government. Tax rates and tax revenue amount collected by the government that is being shown by Laffer curve.
Philip curve, very famous, very famously asked in examinations. So what it indicates? It indicates relationship between unemployment and the inflation rate. Unemployment rate and inflation rate को हम दिखाने के लिए फिलिप कर्व का यूज करते हैं। What are factors of production? हमने देखा था लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप चाहिए चाहिए। What are factors affecting investment? तो ये आपका जो इन्वेस्टमेंट को अफेक्ट करेगा वो है सेविंग रेट, क्योंकि अगर सेविंग रेट सरकार जो है कम करते, मान लीजिए आपको कहीं किसी प्लान में इन्वेस्ट करना है, आपने देखा कि दस परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा एनुअली, तो आप इन्वेस्ट कर दोगे। लेकिन अगर यही कह दिया जाए कि तीन ही परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा तो आप पैसा लगाओगे? आप सोचोगे यार इससे बढ़िया तो लैंड खरीद लेता हूँ, इससे बढ़िया तो ये कर। तो इन्वेस्टमेंट को अफेक्ट करती है सेविंग रेट। इन्फ्लेशन, महँगाई में आप देखोगे कि महँगाई भाग रही है, पैसे की वैल्यू भाग रही है। इन्फ्लेशन नहीं, इन्फ्लेशन मतलब, अ, प्राइसेस ऑफ गुड्स बढ़ रहे हैं, पैसे की वैल्यू तो नहीं, पैसे की वैल्यू डिप्रेशिएट होती है एक्चुअली इन्फ्लेशन में। तो आप सोचोगे कि यार क्या करें, इन्वेस्टमेंट करें कि ना करें, कहाँ पे पैसा लगाएँ ताकि इन्फ्लेशन से बचा जा सके। बैंक इंटरेस्ट रेट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। Tax rate, government policies, market size, stability, these are the factors which affect the investment capability of firm or an individual. The loss of value of fixed assets or capital goods while being continuously used in the process of production is termed as, this is termed as depreciation. मैंने बोला, बताया था ना कि फिक्स्ड एसेट हो या फिर कैपिटल गुड्स हो, उनकी वैल्यू कम होती है। आप आज के डेट में मान लो कि आपने बिल्डिंग एक बना लिया, उसकी वैल्यू बाद में कम हो जाएगी। एक मशीन खरीदी, बाद में वैल्यू कम हो जाएगी, चाहे यूज करो चाहे ना करो, या फिर यूज करके भी कर लो। तो इसको हम डिप्रेशिएशन कहते हैं। Commonly adopted PPP model include, PPP होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, इसको कहते हैं पीपीपी। ये जहाँ पे पब्लिक मतलब गवर्नमेंट आती है इन्वेस्टमेंट मॉडल में, जहाँ पे फिर प्राइवेट भी आती है, प्राइवेट कंपनियाँ वगैरह, और फिर पार्टनरशिप हो जाता है इन दोनों के बीच में। This is called PPP model, क्योंकि सरकार हर चीज़ बिल्ड करे ये पॉसिबल नहीं है, तो पीपीपी मॉडल इसमें अच्छा होता है। वे कुछ पैसा प्राइवेट दे दे, कुछ पैसा सरकार दे दे, और पार्टनरशिप बना के कर ली जाए काम, है ना। तो ये पीपीपी मॉडल है। इसके टाइप्स हैं, जैसे कि build operate transfer BOT model है, ये एन्युटी मॉडल है, और, हम्म, इसके अलावा engineering procurement construction EPC model है, हाइब्रिड एन्युटी हार्म मॉडल है। तो इनके बारे में डिटेल में आपको बहुत नहीं जानना है। बिल्ट ऑपरेट थोड़ा थोड़ा बता दो। बिल्ट ऑपरेट ट्रांसफ़र जो है इसमें क्या होता है, सरकार बिल्ड करती है, ठीक है, किसी भी मान लो कि एक रोड बनाना है, सरकार ने बिल्ड कर लिया, उसको ऑपरेट कौन करेगा, ऑपरेट करने के लिए दे देगी किसी कंपनी को, भाई ऑपरेट करो, मेंटेन करो आप ही, या फिर कुछ दिन तक ऑपरेट करेगी सरकार ही और फिर बाद में ट्रांसफ़र कर देगी इसको प्राइवेट सेक्टर को। तो ऐसे भी होता है। एनुइटी मॉडल है जो कि इसमें क्या होता है, मेंटेन करती हैं प्राइवेट वाली। हाइब्रिड एन्युटी मॉडल है, तो ऐसे करके मॉडल्स हैं, ठीक है, मॉडल्स हैं ये, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। Sugar and cloth textile can be regarded as which type of goods? So it can be regarded as intermediate goods. Intermediate goods. Tractor and utensils can be regarded as which type of goods? So they can be regarded as a final goods. Final goods. Super fast broadband, organic luxury coffee or luxury vehicles are regarded as which type of good? They are regarded as luxury goods. Luxury goods. Any type of good where an increase in price causes an increase in demand is known as that they are called Giffen goods. अब सोचो उल्टा हो रहा है यहाँ पे, लॉ ऑफ डिमांड को ये मीट नहीं करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऐसे गुड्स होते हैं जिनका प्राइस इंक्रीज होगा ना तो लोग और खरीदते हैं उसको। बोला यार ये तो महँगी चीज़ है, आह, जैसे आईफोन, आईफोन जितना महँगा होगा ना आप सोचोगे कि उतना ही अच्छा फ़ोन है। This is called Giffen good. ऐसे ही होती हैं गिफेन गुड्स, ठीक है। So a Giffen good is low, low income non luxury product for which demand, demand increases as the price increases and vice versa. All Giffen goods are inferior goods, but all inferior goods are not Giffen goods. ठीक है। Hmm. Goods which are not necessary, necessity but provide utility can be regarded as which type of goods? They are called gu-, uh, comfort goods. जैसे कि सोफा, सोफा मतलब नेसेसिटी, uh, यूटिलिटी नहीं है, मतलब आप सोफा नहीं है तो आप कुर्सी पे बैठ के काम सम-, चला सकते हो। कार नहीं है तो आप फिर भी साइकिल से, स्कूटी से काम चला सकते हो, लेकिन आपको क्या चाहिए, कंफर्ट चाहिए, तो आप इन सब चीज़ों को खरीदते हो। यूटिलिटी इतनी नेसेसिटी नहीं है बट आप उसको फिर भी खरीदते हो कंफर्ट के लिए, that they are called comfort goods. Goods which are used together like tea and snacks, TV and DVD player are regarded as which type of goods? They are called complementary goods. अब कोई टी खरीदेगा, चाय खरीदेगा तो उसको स्नैक्स भी खरीदना पड़ेगा, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो कि चाय बिना स्नैक्स के खाएँ पिएँ, और बहुत <laughs> ऐसे लोग कम हैं जो टीवी बिना रिमोट के चला ले, तो रिमोट भी एक कम-, कम्प्लीमेंट्री गुड्स है। आज के डेट में तो डीवीडी प्लेयर का इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, बट यहाँ पे अगर मैं कह दूँ कि डिश टीवी तो इम्पोर्टेंट है, तो उस टीवी खरीदोगे तो क्या करोगे उसका, टीवी को क्या करोगे, टीवी को ऐसा थोड़ी है कि शोकेस में लगा के छोड़ दोगे, उसके लिए कनेक्शन लोगे, डिश टीवी लगवाओगे और उसमें फिर धकाधक गाने देखोगे।
नेक्स्ट है the goods which are promoted by government since their conception leads to social welfare and social benefits are known as, they are known as merit goods. They are known as merit goods. Which type of goods create negative, uh, externalities leading, uh, to their pro-, prohibition or inhibition by government for consumption through the imposition of higher taxes? They are called demerit goods. They are called demerit goods. Which type of goods, uh, require a membership payment in order to in be enjoyed by the, um, people? That is called club goods. जैसे कि मेंबरशिप लेना पड़ता है ना क्लब में, अगर आपको मान लो क्लब का मेंबरशिप नहीं है तो आप, आप उसकी चीज़ों को एंजॉय नहीं कर सकते, उन कुछ चीज़ों का मेंबरशिप लेना पड़ता है। Public parks, street lights and some natural resources can be regarded as which type of goods? They are public goods. They are public goods. Which first imagined, who first imagined the relation between the rate of interest and level of consumption? Answer is Milton Friedman. Milton Friedman. Who started the time element in price analysis? Answer Alfred Marshall. Alfred Marshall. What market situation does a bilateral monopoly represent? So it represent one seller and one buyer. इसे हम बोलते हैं बाइलेटरल मोनोपोली, मतलब कि मार्केट में एक ही सेलर है और एक ही बायर है, तो फिर बाइलेटरल मोनोपोली हो जाता है। What does Keynesian consumption show? So Keynesian, Jam, John Maynard Keynes की बात हो रही है, इन्होंने एक लॉ दिया था, केनियन कंजम्पशन बोलते थे। So it is the relationship between total consumption and total income. आपके पास जितनी इनकम ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा कंज्यूम करोगे ना जी। तो होता क्या है कि ये लॉ दिया केनियन साहब ने कि इनकम बढ़ाओ कंजम्पशन बढ़ जाएगा। This is the relationship between total consumption and total income. एक गिफेन गुड हमने देख ही लिया, देख ही लिया ये। अब हम देखेंगे पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट। चलिए अब देखते हैं पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, पहला पॉइंट क्या है? The condition of economic and social, uh, deprivation in which a, soc-, a section of society is unable to fulfill its basic human needs, that is food, clothing and housing, is called poverty. कहने का मतलब सिंपल शब्दों में समझो, कोई आदमी पॉवर्टी में कब कहा जाएगा? जब वो अपनी बेसिक नीड को नहीं पूरा कर पा रहा है, जैसे कि फूड, कपड़े भी नहीं है उसके पास, क्लॉथिंग, और उसके पास हाउसिंग भी नहीं है, तो वो डेफिनेटली गरीब है। ठीक है, तो this is called poverty. And what is the basis of poverty estimates in India? So the basis is income और कंजम्पशन लेवल। इनकम और कंजम्पशन लेवल से मतलब ये है कि आपका जितनी इनकम होती है ना, उसके बेसिस पे हम निकालते हैं कि भाई आप पॉवर्टी है कि नहीं है। कंजम्पशन मतलब है कि कितनी कैलोरी में एनर्जी आप कंज्यूम करते हो। अगर आपकी एक सर्टेन लिमिट से कम है कंजम्पशन तो डेफिनेटली आप गरीब हो। In what way is poverty measured in India? तो इंडिया में कैलोरी कंज्यूम, कैलोरीज कितनी आप कंज्यूम करते हो उसके बेसिस पे मेजर किया जाता है।
V M Dandekar N Rath committee is related to, this is related to determination of poverty line. Which is the most popular method of measurement of inequality of distribution in of income? तो ये गिनी कोएफिशिएंट है। Gini coefficient is the most popular method of measurement of inequality of distribution of income. Inequality क्या होती है वो भी अगर बात करें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम में, तो होता क्या है कि भारत में गरीबी है, पॉवर्टी है, लेकिन अमीर भी हैं। तो जो एक लेवल ऑफ डिस्पेरिटी है, लेवल ऑफ इनइक्वालिटी है, लोग बहुत, कुछ लोग तो बहुत अमीर हैं और कुछ लोग बहुत गरीब हैं, तो इसे हम कहते हैं inequality of distribution of income, जो कि हम गिनी कोएफिशिएंट से निकालते हैं। एब्सोल्यूट पॉवर्टी और extreme poverty was first introduced in 1990 and the dollar a day poverty line measured absolute poverty by standard of world's poorest country. In October 2015, World Bank reset it to uh, 1.90 dollar. इससे नीचे की अगर आपकी कमाई होती है तो आपकी डेफिनेटली आप गरीब में आते हो, गरीब कंसीडर किया जाओगे, एक्सट्रीम पॉवर्टी में आप काउंट किए जाओगे। 1.90 डॉलर अगर इससे कम है तो। When and who develop the Lorenz curve and Gini coefficient, तो ये दोनों को किया था मैक्सो लारांज ने, मैक्सो लारांज ने और कैरेडो गिनी ने। तो इन्हीं के नाम पे, लारांज के नाम पे लॉरेंज कर्व है, कर्व है, 1905 में किया था। और गिनी कोएफिशिएंट जो है वो कुर-, कुराडो गिनी के नाम पे है, जो कि 1912 में इन्होंने इसको <clears throat> डेवलप किया था। In which five year plan was the slogan of poverty eradication given, तो ये फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में ये दिया गया था, गरीबी हटाओ, स्लोगन ऑफ पॉवर्टी इरेडिकेशन। कुछ कमेटी बैठी थी, आ, आ, कौन से साल में बैठी थी और क्या पैरामीटर था एस्टिमेशन ऑफ पॉवर्टी, वो देख लेते हैं। तो वाई के अलग कमेटी बैठी थी उन्नीस सौ उन्यासी में, और इसका जो बेसिस था, पैरामीटर था पॉवर्टी एस्टिमेशन का, वो था कैलोरी इंटेक, कि कितनी कैलोरी एक बंदा लेता है उसके हिसाब से डिटरमाइन करना कि गरीब है कि नहीं। लकड़वाला कमेटी बैठी थी उन्नीस सौ तिरानवे में, एंड इसमें क्या था, बेसिस जो था पैरामीटर वो कैलोरीफिक लिमिट था प्लस हेल्थ और एजुकेशन दोनों था इसके साथ में। तेंदुलकर कमेटी 2009 में बैठी थी एंड ये अभी तक की बेस्ट कमेटी टाइप मानी जाती है। ये इसका जो बेसिस था वो था nutritional outcome, that is health, education, transport and electricity and spending per individual over essential basket of goods, cost of living, cost of living, living के हिसाब से इन्होंने कैलकुलेट किया था। रंगराजन कमेटी 2012 में बैठी थी, इनका बेसिस था monthly consumption expenditure per person per household.
<clears throat> फिर आया था social economic caste census method. इसमें क्या हुआ कि ऑटोमेटिक इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन, कि अगर कोई कास्ट जो है कुछ कास्ट को ऐसा माना गया कि जनरली गरीब ही होते हैं तो उसका ऑटोमेटिक इंक्लूजन हो जाएगा, कुछ कास्ट को का ऑटोमेटिक एक्सक्लूजन हो जाता है, गरीबी रेखा से उनको जनरली बाहर कर रखा है। तो ये मेथड इतना मतलब प्रूवन नहीं है, क्योंकि इसमें कई हो सकते हैं कि, अ, कुछ कास्ट के लोग में बहुत लोग अमीर भी होंगे, बहुत लोग गरीब भी होंगे, तो इसका बेसिस मुझे थोड़ा डाउटफुल लगता है। <coughs> For which purpose was Lakdawala committee formed in 1979? तो so the purpose was for the measurement of poverty line in India, poverty in India. The principle of vicious cycle of poverty was given by Professor Ragnar Nurkse. Professor Ragnar Nurkse. What is considered a unit in the calculation of multidimensional poverty index? तो ये है family. Family is the unit. What is responsible for rapid social change in Indian society? तो इंडियन सोसाइटी में जो रैपिड चेंज आया है, थोड़ा सा ग्रोथ हुआ है, वो मॉडर्न साइंस टेक्नोलॉजी की वजह से हुआ है, सोशल प्लानिंग और पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से हुआ है। When was bonded labour abolished abolition act pass? तो ये 1976 में पास कर दिया गया था। बंधुआ मजदूर जो है ठीक काम नहीं होता है कि आप मतलब बिना पेमेंट से उनसे काम करा लो, तो इसको ख़त्म किया गया 1976 में। In which year was family planning programme started in India? तो ये 1952 में स्टार्ट हुआ था, जिसमें कि मतलब पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए फैमिली प्लानिंग किया गया, क्योंकि पॉपुलेशन भी एक बर्डन होता है, अगर उस अनटिल अनलेस उसको आप अच्छे से आप उसको केयर ना करें, उस पर खर्च ना करें, एजुकेशन पे, हेल्थ पे, तो लाइबिलिटी हो जाएगी वो। वो which state is called Ethiopia of India due to acute malnutrition? Answer होगा मध्य प्रदेश, यहाँ पे बहुत ज़्यादा माल न्यूट्रिशन है। What is the purpose of national, uh, social assistance programme? तो ये है old age pension for very poor, ठीक है, and widows, disabled and bereaved, uh, family वगैरह के लिए पेंशन देना, उनको, uh, फाइनेंशियल सपोर्ट देना, that is national social assistance programme में आता है। Tendulkar committee, Tendulkar committee has estimated the estimates of how much population below the poverty line in India. तो इसने 37.2% बोला कि जो इंडियन पॉपुलेशन है उसकी 37.2% जो है गरीबी रेखा से नीचे है। Poverty is lack of capabilities, whose statement is that? ये है अमर्त्य सेन की। प्रोफेसर अमर्त्य सेन लॉ, अ, नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित हो चुके हैं। What is the vision 2020 for India document related? This is related to economic development. ये 5 साल का विजन आया था।
<clears throat> What is the most appropriate criteria for measuring the intensity of poverty in India? तो यह है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। इसमें क्या बोला कि देखिए आप खाली न्यूट्रिशनल लेवल चेक करके नहीं आप बता सकते कि कोई बंदा इतनी कैलोरी ले रहा है तो गरीब है कि नहीं है, वो वैसे ठीक नहीं है। तो इसलिए बोला गया कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी निकालिए, जैसे कि उसको एजुकेशन है कि नहीं, उसके पास हेल्थ की फैसिलिटी है कि नहीं, उसका, उम, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या चल रही है, ये सब निकाल के मतलब मल्टी डायमेंशनल इलेक्ट्रिसिटी, पीने का पानी, तमाम चीज़ों को निकाला जाता है। According to United Nations Development Programme UNDP, poverty is multidimensional. In this context, a multidimensional poverty has released by it. In this index, 10 standards related to education, health, standard of living are used. जो मैंने अभी आपको बताया वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। What is andragogy? Andragogy related to, this is related to adult education. Andragogy related to adult education. In which year was the 20 point program started for eradication of poverty? तो ये 1982 में स्टार्ट हुआ था। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना RSBY comes under which ministry? तो ये आता है ministry of labour and employment के अधीन आता है। Based on approximate poverty criteria in India, 53.4% of household for the year twenty twenty, 2011 are considered poor. चलिए आगे बढ़ेंगे। According to World Bank, according to World Bank report, in which four states more than 50% of the poor live in? तो ये बिहार है, बीमारू बोलते हैं इसको, बीमारू, बिहार, मध्य प्रदेश, ठीक है, बीमारू, राजस्थान भी आता है वैसे, लेकिन इसमें खैर नहीं दिया है। तो ये बिहार है, उत्तर प्रदेश है, अ, मध्य प्रदेश है, उड़ीसा है, इनमें जो है मोर देन 50% लोग पुअर हैं। अ, मतलब टोटल इंडिया के, मतलब टोटल इंडिया का अगर देखा जाए तो उसमें मात्र बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में मिला दिया जाए तो मोर देन 50% लोग यहीं पे रहते हैं गरीब। Who is considered as the father of community development in India? तो ये है Surendra Kumar De, first cooperative and Panchayati Raj minister भी रह चुके हैं Surendra Kumar De. TRYSEM, TRYSEM program is related to, this is related to rural development, rural development. The most appropriate assessment of physical quality of life is based on infant mortality and literacy rate. Infant mort-, mortality and literacy rate. Mission Indradhanush, this is related to immunization, immunization of children. So this is run by Government of India, deals with the immunization of children and pregnant women वगैरह के लिए immunization का plan है इसमें। What percentage of cess has been levied by central government for the Clean India program? तो ये है 0.50%, 0.5 ये है Percentage of cess that is levied by central government for Clean India program. In which five year plan the was the National Rural Health Mission launch? तो ये हुआ था टेंथ फाइव ईयर प्लान में। What is the main objective of National Health Policy of 2017? तो इसका पर्पस जो था, ऑब्जेक्टिव था to inform, clarify, strengthen and prioritise the role of the government in shaping shaping health systems. In which year was <clears throat> Sarva Shiksha Abhiyan launched for universalisation of primary education? तो ये 2001 में लॉन्च किया गया था। Rural Infrastructure Development Fund, R I D F बोलते हैं in short, R I D F. This is maintained by NABARD, National Agri National Board for Agriculture and Rural Development. In which five year plan was Jawahar Rozgar Yojana started? तो ये हुआ था सेवेंथ फाइव ईयर प्लान में। When is World Literacy Day celebrated? ये 8 सितंबर को मनाया जाता है। Where is National Institute of Rural Development N I R D located? This is located in Hyderabad. Which is the first base village under the Unique Identification Authority of India UIDAI scheme? So this is in Tembhli in Maharashtra. Tembhli in Maharashtra. When will the goal of completing the housing scheme for all get completed by Government of India? तो ये कंप्लीट करना है बाय द ईयर 2022, बट इसको बढ़ा दिया गया है, ठीक है, क्योंकि ये कंप्लीट नहीं हो पाया था। Which ministry implemented the mid day meal scheme started in 1995? तो Ministry of Human Resource and Development ने, एम एच आर डी ने इसको इम्प्लीमेंट किया है। In which year has the United Nations Organization set the goal of education for all? तो ये 2015 में सेट किया गया था। The Akshaya Patra Foundation in India is concerned with the distributing mid day meals to primary school. Akshaya Patra Foundation पूछा जाता है, बहुत स्टार मार्क क्वेश्चन है ये। What is Operation Black Board related to? ये प्राइमरी एजुकेशन से रिलेटेड है, Operation Black Board. Which state has the highest percentage of educated unemployed in India? अब देखो एजुकेटेड बहुत लोग हैं वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट नहीं है, तो यह है Kerala. Which scheme was launched on birthday of Loknayak Jayaprakash Narayan? तो यह है संसद आदर्श ग्राम योजना, ये अक्टूबर 11 2014 में लॉन्च किया गया था, संसद आदर्श ग्राम योजना, ठीक है। इसमें क्या होगा, जो सांसद हैं, सांसद वो एक एक गांव को गोद में लेंगे और उसको डेवलप करेंगे। The purpose of differently interest scheme was to provide concessional loans for what purpose? So the purpose is for food security the poor, to the poor. What type of unemployment is found in developed countries? तो यहाँ पे साइक्लिक या फिर साइक्लिकल या फिर फ्रिक्शनल या फिर स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट होता है, ठीक है। साइक्लिकल मतलब एक बार बूम आएगा, एक बार फिर रिसेशन आएगा, ऐसे करके साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट चलता रहता है यहाँ पे। <clears throat> राजीव गांधी शिल्प Shilpi health insurance scheme was launched by which ministry in handloom sector? तो ये टेक्सटाइल मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है। In which country was the family planning programme first adopted at government level? तो ये इंडिया में एडॉप्ट किया गया है। The main goal of integrated rural development IRDP scheme is to provide employment to families below the poverty line in rural areas. ठीक है, what is unemployment trap? क्या है भैया ये? So it is a situation when unemployment benefits discourage the unemployed to go to work. इसमें क्या होता है कि जैसे कई बार आपने सुना होगा ना, अनएम्प्लॉयड जो यूथ होते हैं उनके लिए सरकार कुछ प्रोग्राम लेके आती है, मतलब कुछ उनको मॉनिटरी बेनिफिट वगैरह देना, तो ये कहीं ना कहीं उनको और इंक्रीज करता है कि भैया क्यों जब फोकट में मिल ही रहा है तो क्यों काम करने जाया जाए। ठीक है, तो और इन, इसको हम कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट ट्रैप। एक category of unemployment arising from mismatch between the jobs available in market and skills of the available workers in market. Which type of unemployment is being discussed here? So this is structural unemployment. क्या हुआ? It is a category of unemployment arising from the mismatch between the job and available, uh, between the job available in the market and skill. मतलब जॉब है लेकिन स्किल ही नहीं है उसके लिए, तो वो भी एक तरीके का अनएम्प्लॉयमेंट है। ये होता है structural unemployment. In what else is hidden unemployment known? तो ये दूसरे नाम से जाना जाता है जिसको हम कहते हैं अंडर एम्प्लॉयमेंट। कुछ किस कुछ लोगों की स्किल बहुत ऊपर होती है बट वो प्यून की भी नौकरी करना चाहते हैं, है पीएचडी होल्डर और प्यून की नौकरी कर रहा है, तो अंडर एम्प्लॉयमेंट हो गया ना। What is meant by relative poverty? So relative poverty is a situation where a person fall behind others. When is the slack season in Indian economy? So ये जनवरी से जून तक का पीरियड जो होता है स्लैक सीजन होता है। If a person is in employment for let's say 273 days with 8 hours of work per day, thus he is said to be fully employed. कितना दिन? 273 दिन, 8 घंटे पर आवर पर डे, तो ये हो जाएगा फुल्ली एम्प्लॉयड। अब देखेंगे हम इकोनॉमिक, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशंस। पहला पॉइंट है <clears throat> which two international institutions uh, were established as a result of Bretton Woods agreement. तो इनको हम ब्रेटन वुड्स ट्विंस भी कहते हैं बिकॉज ये वहीं पे ये बनी थी, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक। ये 1944 में अमेरिका में पड़ता है ये जगह Bretton Wood. Who was the first president of World Bank? तो इनका नाम है Eugene Meyer. Eugene Meyer. Where is headquarter of World Bank locate, located? This is located in Washington DC, that is in USA. On the basis of whose scheme was the International Monetary Fund established? तो ये हैरी डी वाइट के, यानी कि ये यूएसए के निवासी 1944 में इन्हीं के बेसिस पे ये स्कीम बना था आईएमएफ का।
What is India's position in the quota prescribed under the fourteenth general review of IMF? तो ये है एट्थ पोजीशन। कोटा क्या होता है कि आपके कुछ राइट्स होते हैं, आपका कुछ कोटा होता है, कितना आप उसमें कंट्रीब्यूट कर पाते हो, उसके हिसाब से रैंकिंग टाइप का होता है। तो ये एट्थ रैंक पे है इंडिया, एट्थ कोटा पे है India. Which organisation of World Bank Group provides capital to private industries for investment in developing country? तो यह है International Finance Corporation, IFC. Who is included in the top three quota holding nations of the current IMF? तो सबसे ऊपर अमेरिका है, इसका परसेंटेज है 17.41%, जापान है 6.48 के साथ दूसरे पे, चाइना है 6.41 के साथ तीसरे पे। By whom loans and grants are given for improvement of establishment of states in India? तो ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा दिया जाता है। Which institution is called liberal loan window of the World Bank? तो ये आईएमएफ है, सॉरी आईडीए है, international International Development Association. The World Economic Prospects report is released periodically by World Bank. World Bank के द्वारा पीरियोडिकली ये रिलीज की जाती है। The Human Development Index is published by, this is published by United Nations Development Programme UNDP. The World Development Report is published annually by World Bank और International Bank for Reconstruction and Development IRBD. IBRD sorry. Who release ease of doing business index? तो अभी ये ख़त्म ही कर दिया गया, अब नहीं जारी किया जाता है। पहले वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता था कि कितना किस कंट्री में आसानी से कोई कंपनी अगर चाहे तो वहाँ पे बिजनेस कर सकती है। Which institution provides and to the poor aid to the poor nations of the world for poverty alleviation? तो यह है International Development Association IDA. What is the main function of International Monetary Fund? तो इसका मेन फंक्शन है helping the member countries to solve the problems of balance of payment. Balance of payment crisis India को भी हो चुका है, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। उसके बाद हमने इकोनॉमिक रिफॉर्म किया था, उसमें हेल्प किया था आईएमएफ ने। <clears throat> What is percentage of India's contribution and voting share in the International Monetary Fund respectively? तो इसका जो है कोटा हमारा है 2.76% और वोटिंग जो शेयर है वो 2.64% का है। India is not a member of which institution of World Bank Group? तो इंडिया जो है International Centre for Settlement of Investment Dispute का मेंबर नहीं है, इसी का ये मेंबर नहीं है, बाकी सबका है। वर्ल्ड बैंक ग्रुप में आईएमएफ का है, आईबीआरडी का है, वर्ल्ड बैंक का है, है ना, इन सब का है, बट इसका नहीं है। International Centre for Settlement of Investment Disputes का नहीं है। The Global Financial Stability Report is prepared by IMF. IMF के द्वारा ये प्रिपेयर की जाती है।
Shrimati Hansa Mehta was the first Indian woman included as a member of United Nations Human Rights Commission UNHRC established in year 1946. If balance of payment of a country is adverse then which institution will help the country? तो ये IMF हेल्प करती है, हमने हेल्प लिया हुआ है ऑलरेडी 1991 में इकोनॉमिक क्राइसिस के दौरान। With international currencies are which international currencies are included in the SDR under the SDR of IMF? SDR क्या होता है? स्पेशल ड्राइंग राइट्स होते हैं और ये इसमें कुछ हॉट करेंसीज इंक्लूडेड हैं, जैसे कि यूएस डॉलर है, जापानीज येन है, चाइनीज युआन है, यूरो है और पाउंड स्टर्लिंग भी है। What is the number of permanent members of United Nations Security Council? तो 5 हैं ये टोटल, बाकी नॉन परमानेंट 10 होते हैं। तो ये चाइना है, रसिया है, फ्रांस है, यूनाइटेड किंगडम और यूएसए है। Where is headquarter of European Economic Community located? So this is located in, uh, Belgium के ब्रुसेल्स में। What is the function of, uh, European, uh, Stability Mechanism and agency of the European Union? So इसका फंक्शन है providing financial support to countries in Eurozone. What is the strength of United Nations member? तो टोटल इसका स्ट्रेंथ है 193 मेंबर कंट्री है इसमें। Who has called India's economic development path jobless, rootless, ruthless, voiceless and futureless? तो ये यूएनडीपी ने कहा है, यूएनडीपी ने कहा है। The European Union was awarded, awarded the Nobel Peace in 2012 for the contribution to the advancement of peace and reconciliation, democracy and human rights in Europe. When and where was the Office of General Agreement on Tariff and Trade GATT established? तो ये हुआ था 1948 में। कहाँ पे हुआ था? जेनेवा में, स्विट्जरलैंड में। <clears throat> The World Bank and IMF, the World Bank and IMF are called the twin children of Bretton Woods. यहीं पे बने थे, इसी शहर में। वर्ल्ड बैंक ग्रुप में देख लीजिए क्या क्या आता है। एक तो आपका आईबीआरडी में जैसा कि बताया था आईबीआरडी आता है, ठीक है। आईबीआरडी का जो गठन है वो 1944 में हुआ था and it's, it is a loan help help the its loan help the nation to rebuild post devastation by World War II, इसी के लिए बनाया गया था। Later it focuses focus shifted from the reconstruction to development and its emphasis on infrastructure emphasizes on infrastructure such as dams, electric grids and irrigation system and roads वगैरह पे फोकस करती है। फिर आता है IFC. This was founded in 1956 and the purpose is to lend to private companies and financial institution in developing countries. Um, फिर आता है आपका next IDA, International Development Association, founded in 1960 and the purpose is, uh, it offers concessional loans and grants to the world poorest developing countries. Eradication of poverty is the primary goal.
इसका मेंबर भारत नहीं है। I C S D I D, International Centre for Settlement of Investment Dispute, this was founded in 1966। This is an international arbitration institution which settles investment disputes between investor and nation. मान लीजिए कि कोई कंट्री में कोई कंपनी आ गई, मान लीजिए कि इंडिया में आई, फेसबुक आ गई, फेसबुक ने आके यहाँ पे कंपनी लगाया, अब डिस्प्यूट हो गया कोई गवर्नमेंट के साथ इस कंपनी का, कुछ मैटर, कोई भी फाइनेंशियल मैटर है, इन्वेस्टिंग से रिलेटेड कोई डिस्प्यूट हो गया, तो इंडिया बाइंडेड नहीं है under I C S I D, क्योंकि इंडिया इसका मेंबर ही नहीं है कि भैया इसमें मैं इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन इंस्टीट्यूशन तक जाऊँ, ये हो ही नहीं सकता है। भारत अपना फैसला खुद लेता है। नेक्स्ट है माइगा। माइगा क्या है? Multilateral investment guarantee agency. This is founded in 1988 and it insures lenders and investors against political risk of और वार। तो होता है क्या, कई बार, मान लीजिए यूक्रेन है, यूक्रेन में वार हो गया, तो इन्वेस्टमेंट की गारंटी कौन लेगा? तो वो लेती है माइगा। Its mandate is to promote cross border investment developing, uh, in developing countries by providing guarantees and protect investment against non commercial risk and can help investor obtain access to funding sources with improved financial terms and conditions. तो ये हमने वर्ल्ड बैंक ग्रुप के इंस्टीट्यूशंस को देखा। अब देखते हैं which negotiations resulted in the establishment of World Trade Organization. तो ये गैट या फिर गैट्स उरुग्वे राउंड uh, माना जाता है, 1995 में बन गया था डब्ल्यू टी ओ, ठीक है। तो ये यही वो राउंड है, गैट्स उरुग्वे राउंड के द्वारा ये बना था। Who is the president of World Trade Organization? तो अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, नगोजी ओकोंजो इवेला, ये first American African first women भी है, फर्स्ट वुमेन और अफ्रीकन भी है, पहली वुमेन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की कोई हेड बनी है, प्रेसिडेंट बनी है, और वो भी अफ्रीकन है ये। In which year did India become a member of World Trade Organization? तो इंडिया उन, मतलब जब बना था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन तभी इसका मेंबर भी बन गया था इंडिया 1995 में। Amber box, blue box, green box are related to subsidy provided by World Trade Organization to the farmers, to the farmers. Which international organization is associated with the Dunkel, Dunkel proposal? तो ये डब्ल्यू टी ओ से रिलेटेड है। Who is latest member of I M F? तो अभी एंडोरा, एंडोरा जो है एक सौ नब्बेवां मेंबर बना है। In the Doha cycle of World Trade Organization what was the main topic related to? तो ये एग्रीकल्चर पे बात चल रही थी लगातार इस पे। What are the main three pillars of agreement on the agriculture under the W T O? So these are the market access, internal support and export competition.
What is the specific safeguard mechanism related to WTO? So a tool, this is a tool that allow developing nations to raise tariffs temporarily to deal with the import surges or price falls. When was Shanghai Cooperation Organization established? तो ये 15 जून 2001 को बना है। In which year did South Africa join BRIC group? That is BRIC मतलब ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना, अब इसमें साउथ अफ्रीका भी आ गया, ब्रिक्स हो गया। तो ये ज्वाइन किया था 2011 में साउथ अफ्रीका, इससे पहले इसका मेंबर नहीं था। When was India and Pakistan granted members status by SCO, Shanghai Cooperation Organisation? तो ये हुआ है 17 शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट जो कि कजाकिस्तान में हुआ था 2016 में। तो इसमें भारत और पाकिस्तान को दोनों को मेंबरशिप दे दिया गया एससीओ के द्वारा। Which country has highest per capita income among BRICS nation? तो ये है Russia. Russia has the highest per capita income among BRICS nation. Who was the first chairman of NDB, New Development Bank? ये ब्रिक्स के द्वारा ही बनाई गई है। This is also known as BRICS bank. तो ये के वी कामत साहब इंडिया के हैं, ये इसके फर्स्ट चेयरमैन थे। Where did the first summit of BRICS countries take took place? तो ये हुआ था रसिया में 2009 में। Where is the headquarter of NDB, New Development Bank located? तो ये शंघाई में है, चाइना में। Who was the founder of World Economic Forum? तो ये थे Klaus Schwab. Who was the first director general of the World Trade Organization? तो ये हैं Peter Sutherland. Peter Sutherland. Seven intellectual property rights come under agreement on trade related aspect of intellectual, intellectual property rights, TRIPS बोलते हैं इसको, जिसमें एक आता है copyright related rights, trademark, industrial design, integrated circuit design, geographical indicators, patents, trade secret information. ये सब जो है ये सेवन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स आते हैं under TRIPS, trade related aspect of intellectual property rights. The term, the term BRICS was first used in 2001 by Jim O'Neill in Goldman Sachs. Goldman Sachs. तो चलिए अब देख लेते हैं कुछ important facts related to International Monetary Organization. पहला है इसमें वर्ल्ड बैंक, इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1944 में। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में और इसमें मेंबर अभी हैं करेंटली एक सौ नवासी, वन एटी नाइन। आईएमएफ का जो है गठन 1945 में वाशिंगटन डीसी में ही हेडक्वार्टर है, 190 मेंबर्स हैं। डब्ल्यू टी ए, डब्ल्यू टी ओ ये स्टैब्लिश हो गया था 1995 में, जिनेवा में हेडक्वार्टर है और 164 इसमें मेंबर स्टेट्स हैं। यू अंकटाड, अंकटाड क्या है? United Nations Conference on Trade and Development, ये 1964 में बना था। जिनेवा में ही इसका भी हेडक्वार्टर है और इसके जो मेंबर हैं वो हैं 195।
एशियन डेवलपमेंट बैंक उन्नीस सौ छाछठ में बना था, मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है, 68 मेंबर्स हैं। ASEAN association of South East Asian nation ये उन्नीस सौ सड़सठ में बना था, जकार्ता में हेडक्वार्टर है। दस इसमें मेंबर कंट्रीज हैं, इसमें साउथ ईस्ट एशिया वाले नेशन हैं, इंडोनेशिया, फिलीपींस, माल, Malaysia, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar और कंबोडिया। नाफ्टा, नाफ्टा है North American Free Trade Agreement, इसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। Ottawa, Mexico City, Washington DC में इसका हेडक्वार्टर्स है और इसमें तीन मेंबर थे, अमेरिका, कनाडा और Mexico. APEC, APEC is Asia Pacific Economic Cooperation, उन्नीस सौ नाइनटीन एटी नाइन में इसका गठन और हेडक्वार्टर इसका सिंगापुर में, 21 मेंबर्स। यूरोपियन यूनियन का गठन उन्नीस सौ अंठावन, ब्रुसेल्स में हेडक्वार्टर, 27 मेंबर्स। मर मर्कोसूर ये उन्नीस सौ इक्यानवे में बना था, मोंटीवीडियो में इसका हेडक्वार्टर है, चार मेंबर हैं इसमें। इसके अलावा फिर ओ OPEC, organisation for organisation of petroleum exporting countries, 1960 में बनी थी ये और हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में, तेरह मेंबर हैं, तेरह member. Iran, Iraq, Libya, Venezuela, Angola, Kuwait, Saudi Arabia, UAE, Algeria, Nigeria, Equatorial Guinea, Congo और गैबोन इसके मेंबर्स हैं। फिर आता है सार्क, सार्क 1985 में बना था, काठमांडू में हेडक्वार्टर, आठ इसमें कंट्रियां हैं, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव और Afghanistan. OECD organisation of economic cooperation and development 1948 में बना था, पेरिस में हेडक्वार्टर है, सैंतीस मेंबर हैं। एस एम एशिया यूरोप मीटिंग उन्नीस सौ छियानवे में बना था, तिरपन मेंबर हैं। एशियन क्लियरिंग यूनियन उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था, तेहरान में हेडक्वार्टर है, नाइन मेंबर है, India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, Iran, Bhutan, Maldives और म्यांमार। यूएनए, यूएनओ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, 1945 में बना था, वो एक सौ तिरानवे मेंबर है। साउथ सूडान जो है लेटेस्ट मेंबर है। जी सेवन उन्नीस सौ तिहत्तर में बना था, इसमें जो है इसमें सात बहुत ही डेवलप्ड कंट्रियां हैं, France, Germany, Italy, Canada, Japan, USA और UK. BIMSTEC, Bay of Bengal initiative for sectoral and कुछ ऐसे करके है, एक बार देख लेना। उन्नीस सौ संतानवे में इसका गठन हुआ था, ढाका बांग्लादेश में हेडक्वार्टर है। सात मेंबर कंट्री हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। इसमें बेसिकली पाकिस्तान को हटा दिया गया है, मतलब एशिया सार्क में से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान को हटा दिया गया है इसमें, मतलब बिम्स्टेक में लगभग वही कंट्रियां हैं, लगभग थाईलैंड उसमें सार्क में नहीं था तो इसमें थाईलैंड है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1971 में गठन हुआ था, जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। This is not for profit international organisation providing platform for multinational companies and head of states for bilateral meets. कहता है ईस्ट एशिया समिट 2005 में गठन, 10 मेंबर्स ऑफ एशियान, आठ, आठ एशियान वाले, दस member of ASEAN plus eight other nation जैसे कि Australia, China, Japan, India India भी इसका मेंबर है, New Zealand, South Korea, US और रसिया भी इसके मेंबर्स हैं। अब देखेंगे हम कुछ important reports published by different organisation, उसको देख लेते हैं। सो, एक है मॉनेटरी पॉलिसी ऑफ इंडिया, ये जारी करता है RBI. Report on trend and progress of banking India, ये भी आरबीआई जारी करता है। Quarterly statistics on deposit and credit of scheduled commercial bank in India, ये भी आरबीआई जारी करता है। Handbook of statistic on Indian economy, ये भी आरबीआई ही करता है। इसके अलावा Indian state, India state of forest report हर दो साल में जारी किया जाता है फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। अभी 2021 में हुआ था तो 23 में भी होगा ये। Global financial stability stability report ये आईएमएफ जारी करता है इसको। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक भी आईएमएफ ही करता है। इंगेजिंग टुमारो कंज्यूमर रिपोर्ट ये करता है World Economic Forum. Inclusive growth and development report ये करता है World Economic Forum. Environmental performance index ये करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स ये करता है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स ये करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही। Global energy architecture performance index ये करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट ये करता है World Economic Forum again. Global information technology report ये करता है World Economic Forum. Human capital report again the same, human capital report is again same World Economic Forum. Inclusive growth and development report this is again World Economic Forum. Outlook on global agenda this is again World Economic Forum ही इसको भी जारी करता है। तो global risk report is again World Economic Forum. World Economic Forum के बहुत सारे हैं। Travel and tourism competitiveness report again World Economic Forum. Global economic prospect World Bank. Ease of doing business जो कि अब खत्म हो गई है World Bank group I B R D A के द्वारा, आई बी आर डी के द्वारा किया जाता था। World development report I B R D again World Bank का ही ये ग्रुप का मेंबर है। Global money laundering, global money laundering report FATF, FATF है financial action task force. Global hunger index report ये IFPRI international food policy research institute इसको जारी करता है। ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम रिपोर्ट इसको बी आई एस करता है, bank of international settlement. Change the world list data ये जारी करता है फॉर्चून मैगजीन। इसके अलावा वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट ये जारी करता है I L O, I L O ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिनेवा में हेडक्वार्टर है। World employment and social outlook ये भी आई एल ओ ही करता है, international labour organisation. World of work report ये भी I L O ही करता है, करता है। ग्लोबल वेज रिपोर्ट ये भी I L O. Global innovation index ये Cornell University, INSEAD and World Intellectual Property Organisation WIPO दोनों मिलकर करते हैं। वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक कौन देता है? आई ई ए देता है, international energy agency.
South East Asia energy outlook देता है International Energy Agency again. OPEC monthly oil market report OPEC ही देता है, Organisation of Petroleum Exporting Countries. कुछ और है world oil, world oil outlook ये देता है OPEC. World happiness report, sustainable development solution network S S S D S N इसको जारी करता है। ग्लोबल करप्शन रिपोर्ट जो है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जारी करता है। Levels and trends in child mortality report ये यूएन इंटर एजेंसी ग्रुप जारी करती है। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी करता है यूएन सी टी ए डी, अंकटाड जिसे बोलते हैं, यह है United Nation Conference on Trade and Development. इसके अलावा आता है action on air quality, action on air quality जारी करता है कौन? ये जारी करता है UNEP, United Nations Environment Programme. Global education report जारी करता है UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. State of world population ये जारी करता है UNFPA, United Nations Population Fund. फिर आता है वर्ल्ड सिटीज़ रिपोर्ट, ये जारी किया जाता है यूएन हैबिटेट के द्वारा। वर्ल्ड ग्लोबल रिपोर्ट जारी किया जाता है, द ग्लोबल रिपोर्ट ये जारी किया जाता है W U N H C R, United Nations High Commission for Refugee. Report on regular resources UNICEF के द्वारा, यानी United Nations Children Emergency Fund इसको जारी करता है। तो है state of the world children report ये जारी करता है यूनिसेफ अगेन। फिर आ जाएगा ग्लोबल इन्वायरमेंट आउटलुक ये जारी करता है UNEP, United Nations Environmental Programme, environment Programme बोलते हैं इसको, ये जारी करता है इसको। कहता है the rise of environmental crisis, इसको यूएनईपी और साथ में इंटरपोल मिलके, the rise of environmental crime, UNEP और इंटरपोल दोनों मिलके। Reports on counterfeiting and organised crime, ये इसको UNICRI, United Nations inter inter regional inter regional and Justice Research Institute इसको जारी करता है। फिर आता है industrial development report, this is again UNIDO को द्वारा, United Nations Industrial Developmental Organisation के द्वारा जारी किया जाता है। Global assessment report uni S D R के द्वारा जारी किया जाता है, United Nations Office on Disaster Risk Reduction. Global report on trafficking in person ये यूएनओडीसी जारी करता है, United Nations Office on Drug and Crime. कहता है वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट जारी करता है कौन? ये जारी करता है UNODC, United Nations Office on Drug and Crime. World Wildlife Crime report ये यूएनओडीसी अगेन इसको भी जारी करता है। वीपो जारी करता है क्या? World intellectual property report, WIPO.
The energy report and living planet report ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जारी करता है। Gender inequality report U N D P जारी करता है। Asian development outlook A D B bank, Asian development bank इसको जारी करता है। फिर अब देख लेते हैं summits and chairmanship for 2021 which is not important, क्योंकि ये ऑलरेडी बीत चुका है, अब तो 2023 आ गया है। China, China is the largest contributor that is 30% to the A I I B, Asian infrastructure investment bank बोलते हैं। एंड इसमें उसके बाद जो स्टेक होल्डर है वो इंडिया है, सेकेंड स्टेक होल्डर है India. So guys that's all from this video. हमने पूरा जो है, अ, इकोनॉमी है, जो इंडियन इकोनॉमी, उसका जीस्ट एनसीईआरटी का सिक्स्थ से लेकर ट्वेल्थ तक कंप्लीट किया। So that's all from this video. I hope you like the video. If you like the video definitely do it, and if you, you haven't subscribe it please subscribe. मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।